नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम Complete vistas को यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। साथ ही Complete vistas के नोट्स भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप उनको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आइए Start करते हैं हमारे इन सारे चैप्टर्स को। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम vistas के चैप्टर The Third Level को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल के क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो आइए अब हम Start करते हैं हमारे मिशन 100 को और बिल्कुल लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के अनुसार हम यहाँ पर चलने वाले हैं। Start करते हैं चैप्टर 1 The Third Level को। तो ये रहा आपके सामने लेटेस्ट सिलेबस। तो लेटेस्ट सिलेबस को अगर हम देखें तो यार दो चैप्टर अब की बार आपके सिलेबस में नहीं है, जिसमें से पहला है Should Wizard hit Mommy and Evans Tries an O-level. तो ये दोनों चैप्टर अब की बार आपके सिलेबस में नहीं है, तो आप एक बार अपने इंडेक्स पेज को ओपन करके जो जो चैप्टर्स आपके सिलेबस में नहीं है उनको क्रॉस कर दीजिएगा। बढ़ते हैं फिर हम आगे और Start करते हैं The Third Level को जानना। और सबसे पहले हम इसके ऑथर के बारे में देखते हैं। तो Third Level को लिखा है जैक फिनी के द्वारा और ये एक वेल नॉन अमेरिकन ऑथर हैं। साइंस फिक्शन कहानियाँ और थ्रिलर्स ये लिखते हैं। टाइम ट्रेवल में इनकी महारत है और इसीलिए हम देखेंगे कि जो The Third Level नामक चैप्टर है इसके अंदर भी आपको टाइम लेवल के इंस्टेंसेस दिखते रहेंगे। सो, ये जो कंप्लीट चैप्टर है यार इसके अंदर आपको बताया गया है वॉर और pre war and post war times के बारे में कि कैसे जो वॉर के पहले वाला पीरियड रहता है एकदम शांति वाला पीरियड रहता है और कितने इरिवर्सिबल कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं वॉर के। मतलब एक बार अगर लड़ाई हो जाती है, जो लोग शहीद हो जाते हैं तो वापस से तो हम उनको नहीं ला सकते हैं, तो इरिवर्सिबल कॉन्सिक्वेंसेस इसके होते हैं। और साथ ही यहाँ पर एक स्टेट ऑफ इनसिक्योरिटी के बारे में बताया गया है कि कैसे बहुत ज़्यादा इनसिक्योरिटी रहती है वॉर वाले टाइम्स में। Then यहाँ पर जो मेन कैरेक्टर है हमारा वो है चार्ली, और चार्ली हेलुसिनेट करता है। हेलुसिनेट का मतलब होता है डे ड्रीमिंग करना, सपने देखना, और कैसे वो हार्श रियलिटीज़ ऑफ लाइफ से भागने की कोशिश करता है वो इस चैप्टर में हम देखेंगे। तो कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स सबसे पहले हम देख लेते हैं। यही वो कीवर्ड्स हैं जिनको आप अपनी परीक्षा में भी यूज़ कर सकते हैं और इससे आपको बहुत अच्छे मार्क्स भी वहाँ पर मिलेंगे। पहला शब्द है स्टैक। स्टैक का मतलब होता है पाइल ऑफ ऑब्जेक्ट्स। जैसे आपने देखा होगा ताश की गड्डी, तो उसमें क्या होता है, एक कार्ड के ऊपर दूसरा कार्ड रखा हुआ रहता है, तो उस कंप्लीट पाइल ऑफ ऑब्जेक्ट्स को स्टैक बोलते हैं। Then time table. Time table मतलब होता है शेड्यूल। जैसे आप जब रेलवे में ट्रेवल करते हैं, जब आप रेलवे स्टेशन पे जाते हैं, एयरपोर्ट्स पे जाते हैं, तो वहाँ पर एक कंप्लीट टाइम टेबल लगा हुआ रहता है, तो उसी की बात यहाँ पर की जा रही है। नेक्स्ट शब्द है वॉकिंग ड्रीम। तो वेकिंग ड्रीम का मतलब होता है हमारे पास एक इनवॉलेंट्री ड्रीम जो कि किसी भी पर्सन को आ रहा है जब वो अवेक है, मतलब वही जागते हुए सपने देखना।
नेक्स्ट है अपने पास रेफ्यूज। रेफ्यूज का मतलब होता है एक स्टेट ऑफ बीइंग सेफ और शेल्टर्ड, है ना। तो इसका मतलब होता है कि अगर कहीं पर कोई डिफ़िकल्टी हो गई है, कहीं कोई डेंजर आ गया है, तो वहाँ से अगर कोई व्यक्ति भाग के किसी सेफ जगह पर चला जाता है तो उसको बोलते हैं रेफ्यूज। आपने एक शब्द सुना होगा रेफ्यूजी, है ना, जैसे रोहिंग्या रेफ्यूजीज़ जो कि म्यांमार से भागकर भारत में आ गए थे। देन आर्क का मतलब होता है एक यू शेप, जैसे कि आपको यहाँ पर इमेज में देखने को मिल रहा है, है ना, ये यू शेप, तो इसको अपन बोलते हैं आर्क। और अगर आप इंडिया में भी बहुत सारी पुरानी इमारतों को देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको ये आर्क देखने को मिलेगा। बम्पिंग, बम्पिंग का मतलब होता है कि किसी चीज़ पे टकरा जाना। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट वर्ड है स्नैप। स्नैप का मतलब होता है ब्रेक हो जाना और लोकोमोटिव मतलब होता है ट्रेन का इंजन, तो इंजन को हम लोकोमोटिव बोलते हैं और जो उस लोकोमोटिव को चलाता है उसको हम लोको पायलट बोलते हैं। चलिए Start करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक प्लॉट बता देता हूँ कि The Third Level की ये, ये जो कंप्लीट स्टोरी है इसके अंदर किस प्रकार से जो स्टोरी है वो आगे बढ़ती है। तो ये स्टोरी Start होती है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से और ये ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिलेगा। और न्यूयॉर्क कहाँ पर देखने को मिलेगा? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। तो उस स्टेशन पे दो लेवल्स हैं, first level and second level. Charlie नाम का जो हमारा प्रोटोगनिस्ट है, प्रोटोगनिस्ट मतलब होता है हीरो, वो इस स्टोरी को भी नरेट करता है और उसका ये बिलीव है कि The Third Level भी एग्जिस्ट करता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे। नाउ बहुत ज़्यादा यार उसका जो दिमाग है इससे ख़राब होता है कि यार सभी लोग तो बोलते हैं दो लेवल है, मैंने तो तीन लेवल देख लिए हैं। तो वो अपने एक साइकेट्रिस्ट फ्रेंड सैम वीनर के पास जाता है और इस प्रॉब्लम को डिस्कस करता है। फिर एक रात जब वो अपने ऑफिस से घर पर आ रहा था तब उसको ये The Third Level दिखाई देता है और वो मतलब जैसे ही सेकंड लेवल के बाद जा रहा होता है आगे तो वो अपना रास्ता भूल जाता है और जैसे वो रास्ता भूल जाता है तो वो एक अलग सी ओल्ड फैशन जगह पर पहुंच जाता है जो कि 1894 का टाइम होता है। और वहाँ पर जाकर वो देखता है तो सब कुछ एकदम अलग सा है, है ना। और वो चाहता था कि वो गेल्सबर्ग ट्रेवल करे। गेल्सबर्ग एक जगह है जहाँ पर वो ट्रेवल करना चाहता था और इस जगह वो इसलिए ट्रेवल करना चाहता था क्योंकि एक छोटा सा गांव था और यहाँ पर एकदम पीसफुल पूरा इन्वायरमेंट रहा करता था। तो वो जब The Third Level पर जाता है तो वहाँ पर वो एक टिकट बाय करने की कोशिश करता है, है ना, और वो अपनी मॉडर्न ज़माने की करेंसी देता है। अब सिंस यार ये तो 1894 का टाइम है, तो जो टिकट लेने वाला बोलता है कि अरे भाई हमसे प्रैंक कर रहे हो, बताओ कहाँ पर है कैमरा, है ना। और वो बोलता है कि अगर तुमने प्रैंक किया ऐसा तो मैं पुलिस को बुला लूँगा और तुम्हें जेल में बंद करवा दूंगा। तो फिर वहाँ से तो वो निकल के भाग के आ जाता है। नेक्स्ट डे चार्ली अपनी वाइफ को भी ले जाना चाहता है गेल्सबर्ग, लेकिन जैसे ही वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे जाता है तो वापस से उसको The Third Level वहाँ पर नहीं दिखता है। तो ये कंप्लीट प्लॉट है इस चैप्टर का।
थीम क्या है? तो थीम है यार टाइम ट्रेवल, है ना। तो टाइम ट्रेवलिंग हो रही है, जो हमारा चार्ली है वो पीसफुल टाइम्स में जा रहा है, मतलब पास्ट में जा रहा है। और इसके अंदर बार बार आपको ऑसिलेशन देखने को मिलेगा, है ना, प्रेजेंट में पास्ट में। कभी हमारा लीड कैरेक्टर प्रेजेंट में होगा, कभी पास्ट में चला जाएगा। एस्केपिज्म भी यहाँ पर एक डोमिनेंट थीम है, ठीक है। तो कई बार आपसे सब्जेक्टिव क्वेश्चन लिखने को आ जाता है कि थीम के बारे में बताइए, तो ये सारे पॉइंट्स आपको वहाँ पर लिखने रहेंगे। तो एस्केपिज्म मतलब क्या होता है? भागना, पलायन करना, तो वो भी यहाँ पर एक थीम है, है ना। मॉडर्न इनसिक्योरिटी से एस्केप किया जा रहा है इस चैप्टर के अंदर। और ये एक साइकोलॉजिकल एस्केप है ना, मतलब माइंड से आप एस्केप कर रहे हो ना कि फिजिकली। देन कुछ कैरेक्टर्स के बारे में आपको बता देते हैं। तो सबसे पहले हमारा कैरेक्टर है चार्ली, है ना। क्या आप पहचान सकते हो कि कौन है ये? बहुत एक फेमस पर्सनालिटी, मुझे कमेंट बॉक्स में नाम बताइएगा। सो, ये कैरेक्टर है हमारे चार्ली। चार्ली इकतीस ईयर ओल्ड एक आदमी है जो कि न्यूयॉर्क में रहते हैं। उनकी हॉबी है स्टैम्प कलेक्ट करना, ठीक है। स्टैम्प्स आते हैं, हालांकि आजकल इतना प्रेवलेंट नहीं है, पुराने ज़माने में बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट थे। जब चिट्ठियाँ लिखी जाती थी तो उसके ऊपर स्टैम्प लगाए जाते थे। वो रिसाइड करता है in a world that demanded hard work, ठीक है। तो अभी जो मॉडर्न वर्ल्ड है भाई, इसमें आपको बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करना पड़ता है, तभी आप अपनी जो लिविंग है उसको चला पाते हैं। Now he appear to be suffering from insecurity, है ना। और हो सकता है कि यार बॉस का प्रेशर है, फैमिली प्रेशर या और भी कोई से प्रेशर्स उसके ऊपर हो सकते हैं, तो वो इनसिक्योरिटी से सफ़र कर रहा है। बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, स्ट्रेस है, फियर है इस दुनिया के अंदर। एंड वो हमेशा चाहता था कि वो गेल्सबर्ग ट्रेवल करे, जो कि उसकी एक ड्रीम प्लेस थी, और गेल्सबर्ग इसलिए क्योंकि वो पीसफुल जगह थी। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे जब वो जाता है तो वहाँ पर उसको The Third Level दिखता है, और वो जो The Third Level में जैसे वो जाता है तो वो 1894 का टाइम रहता है। The world discovered in the third level was very pleasant for him, है ना। ये उसके लिए बहुत ही मस्त वर्ड था क्योंकि यहीं पर वो हमेशा से जाना चाहता था। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारे पास सेम वेनर। सेम वेनर क्या है? ये एक साइकेट्रिस्ट है प्रोफेशन से और चार्ली का दोस्त है। जब हम चार्ली की और ये जो सेम वेनर है ये चार्ली के स्टेट ऑफ माइंड को रीड करता है और चार्ली से बोलता है कि यार तुम इनसिक्योरिटीज़ के शिकार हो। नाउ जो सेम विनर है यार अपने प्रोफेशन को और दोस्ती को कभी मिक्स नहीं करता है। वो खुद भी बहुत ज़्यादा फैसिनेटेड था गेल्सबर्ग ट्रेवल करने के लिए, है ना। जैसे वो गेल्सबर्ग के बारे में सुनता है चार्ली से, वो बहुत ही क्लेवर है बिकॉज उसको तो The Third Level मिल गया था एंड वो उस पीसफुल टाइम में चला भी गया था इस स्टोरी के अनुसार, है ना। अभी जब हम इस स्टोरी को पूरा पढ़ेंगे तो फिर और अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि क्या होता है इसमें। नेक्स्ट कैरेक्टर है हमारी लूजिया। सो लूजिया चार्ली की वाइफ है एंड लुइसा, है ना। सो लुइसा चार्ली की वाइफ है और बहुत ही केयरिंग लेडी है, है ना, बहुत ख्याल रखती है अपने पति का। Now she was not happy with the Sam's observation. तो जो साइकेट्रिस्ट था उसकी ऑब्जर्वेशन से वो इतनी खुश नहीं थी एंड uh, उसने चार्ली को एडवाइस भी किया था कि यार पतिदेव आप uh, ऐसे The Third Level को ढूंढने मत जाइए। लेकिन on being informed about Sam's disappearance के सैम भी गायब हो चुका है, तो फिर वो चार्ली की मदद करती है The Third Level को ढूंढने में।
अब अगर हम इस कंप्लीट स्टोरी का टाइटल और सेटिंग देखें तो जो The Third Level है यार, ये harsh realities of world war second के टाइम पर लिखी गई है। एंड यहाँ पर बताया गया है कि जो वॉर का इम्पैक्ट होता है इरिवर्सिबल रहता है और ये लोगों को एक स्टेट ऑफ इनसिक्योरिटी में पहुँचा देता है। जो टाइटल है इस स्टोरी का वो बहुत ही अप्रोप्रिएट है एंड uh, यहाँ पर uh, बिल्कुल The Third Level ये दर्शा ही रहा है क्या एस्केपिज्म को। Now it travels from the present day to past, ठीक है, ये टाइम ट्रेवलिंग आपको देखने को मिलती है और ये जो स्टोरी है पूरी सेट की गई है Grand Central Station of the New York पे। नाउ पॉइंट वाइज समरी अगर हम देखें तो The Third Level भाई साहब एक ब्लेंड है रियलिटी और फिक्शन का, है ना, क्योंकि फिक्शन बार बार पास्ट में हो जा रहा है, रियलिटी है कि यहाँ पर मॉडर्न डे की इनसिक्योरिटीज़ के बारे में बताया जा रहा है जो कि एक्चुअल में प्रेवलेंट है। नाउ इसमें बताया जाता है एक आदमी की विश टू एस्केप, है ना, आदमी चाहता है कौन, अपना चार्ली, कि हार्श रियलिटी से बचकर मैं निकल जाऊँ पुराने टाइम पे। एंड uh, इसमें हम चार्ली के बारे में पढ़ते हैं जो कि मॉडर्न डे प्रॉब्लम्स को, स्ट्रेस को, अनसर्टेनिटीज़ को एस्केप करता है। इकतीस साल का वो आदमी है, साइकोलॉजिकल कंडीशंस के कारण वो ऑसिलेट करता रहता है प्रेजेंट पास्ट में। और यार इसमें ऑथर की भी हमें तारीफ़ करनी पड़ेगी क्योंकि उसने इतना ब्यूटीफुली इस चैप्टर को यहाँ पर पोर्ट्रे किया है। अब एक छोटा सा टेस्ट आपके लिए कि चार्ली क्यों साइकेट्रिस्ट से मिलता है, और सेकंड प्रश्न है कि क्यों चार्ली को रियलाइज़ होता है that he was in The Third Level. तो इनके आंसर्स आप वीडियो को पोस्ट करके कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगली स्लाइड में मैं आपको इसके आंसर्स बता देता हूँ। तो चार्ली साइकेट्रिस्ट से इसलिए मिलता है क्योंकि वो एक स्टेट ऑफ डिलेमा में था, धर्म संकट में था कि यार The Third Level है या फिर नहीं। जब वो उसके पास जाता है तो साइकेट्रिस्ट बोलता है भाई दो ही लेवल है और ये तेरी इनसिक्योरिटी है। नाउ कैसे उसको रियलाइज़ होता है चार्ली को कि वो The Third Level पे, तो जब वो The Third Level में एंटर होता है तो वहाँ पर देखता है कि यार सब कुछ एकदम पुराना सा है, बहुत कम टिकट विंडोज़ हैं एंड वहाँ पर लाइट्स जो हैं फ्लिकर कर रही हैं, ओपन फ्लेम ग्लास लाइट्स हैं, है ना, ब्रास स्पिटून उसको देखने को मिलता है फ्लोर पे। स्पिटून मतलब जहाँ पर थूका जाता है, जैसे ये पान वान जो खाते हैं ना, वो जहाँ पर थूकते हैं कंटेनर में, उस कंटेनर को हम स्पिटून बोलते हैं। और एक पुराना ज़माने का लोकोमोटिव है ना, ट्रेन का इंजन भी वहाँ पर था। अब एक बार लाइन बाय लाइन समरी हम देख लेते हैं, है ना, बहुत अच्छे से मैं आपको इसको बता दूंगा। तो ये स्टोरी एक मॉक सीरियस मैनर में स्टार्ट होती है, है ना। मॉक सीरियस मैनर मतलब मजाक भी है तो सीरियसनेस भी है। और सभी को पता है कि दो ही लेवल हैं ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे, लेकिन चार्ली जो कि इकतीस ईयर ओल्ड गाय है वो बोलता है भाई तीन लेवल हैं इस स्टेशन पे। एक रात जब चार्ली जो कि अपने आप को एक साधारण इंसान, ऑर्डिनरी गाय बोलता है, वो लेट नाइट तक ऑफिस पर काम कर रहा था। अब बहुत रात हो चुकी थी तो उसको घर जाने की जल्दी थी, है ना, तो वो ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से ट्रेन पकड़ता है, मतलब वहाँ पर ट्रेन पकड़ने के लिए जाता है। ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन भाई साहब इतना बड़ा स्टेशन था कि कई बार पहले भी वो वहाँ पर से कंफ्यूज हो गया था, है ना, गुम सा गया था। और वहाँ पर एक्चुअल में तो दो लेवल थे, ठीक है, सो दो लेवल थे, लेकिन अब की बार क्या होता है वो एक ऐसी जगह पर पहुँच जाता है जो कि यूनिक थी, है ना, जिसको उसने The Third Level का नाम दिया। और चार्ली जब उस कॉरिडोर में एंटर करता है, है ना, तो वहाँ पर वो देखता है कि जो आर्किटेक्चर एकदम पुराने ज़माने का है, 1800 की शताब्दी का वहाँ पर आर्किटेक्चर है। एक न्यूज़पेपर था द वर्ल्ड, जिस पर प्रिंट हुआ था 11 जून एट नाइनटीन, एटीन नाइन्टी फोर, है ना। तो उस, उसको ये कंफर्म हो जाता है कि भाई मैं पास्ट में आ चुका हूँ। फिर टिकट विंडो पर जाता है वो गेल्सबर्ग की टिकट लेने, लेकिन उसको वो मना कर देता है कि भाई मुझसे प्रैंक नहीं चलेगा वरना मैं आपको बंद करवा दूंगा। फिर वहाँ से वो भाग के वापस अपने घर पर आ जाता है एंड, uh, <clears throat> अपनी वाइफ लूजिया को भी वो वहाँ पर ले जाना चाहता है, क्योंकि यार वो जो गेल्सबर्ग था बहुत ही कमाल का टाउन था, पीसफुल था एकदम, वहाँ पर कोई, है ना, हसल बसल नहीं थी, सब कुछ शांत था। तो नेक्स्ट डे अपने लंच ब्रेक के दौरान वो बैंक में जाता है और वहाँ पर तीन सौ डॉलर की प्रेजेंट करेंसी को वो कन्वर्ट करवा लेता है ओल्ड करेंसी में, है ना। तो उसको सिर्फ दो सौ डॉलर ही मिलते हैं, लेकिन उसने सोचा कि ठीक है भाई साहब, उस ज़माने में तो दो सौ डॉलर में भी मैं बहुत कुछ कर सकता हूँ। तो वो पैसे लेके जाता है <laughs> The Third Level पे, लेकिन The Third Level उसको फिर कभी नहीं मिलता ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे। तो उसकी लूजिया जो वाइफ है वो वरी हो जाती है जब उसको ये सारी बातों के बारे में पता लगता है कि मेरे पतिदेव The Third Level खोज रहे हैं, है ना। तो चार्ली फिर अपने फ्रेंड के पास जाता है, सेम विनर के पास, जो जिसके साथ वो उस एक्सपीरियंस को शेयर करता है। देन, uh, कुछ टाइम बाद वो सेम विनर भी वहाँ से गायब हो जाता है। फिर चार्ली की मदद करती है उसकी वाइफ लूजिया The Third Level को ढूंढने में, लेकिन The Third Level तो एग्जिस्ट करता ही नहीं है, तो मिलता नहीं है। फिर एक दिन बस, अ, जो चार्ली है अपनी स्टैम्प कलेक्शन की उसकी वो हॉबी थी, तो वो अपने स्टैम्प्स को पलट रहा था, तो वहाँ पर उसको एक फर्स्ट डे कवर मिलता है। फर्स्ट डे कवर मतलब क्या होता है, एक एनवलप जिसके अंदर एक खाली लेटर रहता है और उसके ऊपर स्टैम्प रहता है जिसको उसी दिन रिलीज़ किया गया हो, है ना। तो मतलब ये जो स्टैम्प कलेक्ट करते हैं उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहता है कि उनको वो जो स्टैम्प है, फॉर एग्जांपल मेरे नाम का कोई स्टैम्प रिलीज़ हुआ है आज की तारीख में और मेरे को वो स्टैम्प्स चाहिए, तो मैं पोस्ट ऑफिस जाऊंगा, एक खाली एनवलप लूँगा, उस पर स्टैम्प लगवाऊंगा, पोस्ट ऑफिस के साइन करवा लूँगा, उनकी डेट डलवा लूँगा और अपने पास रख लूँगा, या फिर उसको पोस्ट कर दूंगा तो मेरे पास आ जाएगा। तो इससे क्या हो जाएगा, एक प्रूफ हो जाएगा कि जिस दिन वो स्टैम्प रिलीज़ हुआ था उसी दिन मैंने उसको ले लिया था, तो उसको फर्स्ट डे कवर बोलते हैं। तो उसको अपने स्टैम्प कलेक्शन में एक फर्स्ट डे कवर मिलता है जिसमें जो गेल्सबर्ग से आया था उसके दादाजी के एड्रेस से, और उसमें लास्ट में लिखा हुआ था सैम, है ना। और सैम ने पत्र में लिख रखा था कि मुझे The Third Level मिल गया है, ये बहुत ही अच्छी जगह है, है ना, वर्थ वॉचिंग है, और आप और लूजिया भी जल्दी से यहाँ पर आ जाइए। तो भाई साहब ये लेटर वहाँ से उसको आता है और फिर इस चैप्टर का अंत हो जाता है। तो अब यार यहाँ पर कुछ बातें मैं आपको बता देता हूँ कि क्या-क्या इमेजनरी है पहली बात तो, ठीक है। तो The Third Level obviously imaginary है, है ना, चार्ली ने अपने मन में उसको सोचा था। अब उसी के कंटिन्यूएशन में जो वो सैम के पास जाता है, उसके साइकेट्रिस्ट फ्रेंड के पास, वो भी इमेजनरी था, ठीक है। तो बहुत ही कमाल का ये चैप्टर लिखा गया है कि बहुत सारी चीज़ें इमेजनरी है, कुछ तो पता ही नहीं लगती कि ये भी इमेजनरी है ना। जैसे सेम जो था उसका साइकेट्रिस्ट फ्रेंड, वो इमेजनरी था, उसने जो पत्र लिखा था, अब ऑब्वियस सी बात है वो भी इमेजनरी था, ठीक है। तो उम्मीद है मुझे कि आपको ये प्लॉट समझ में आ गया होगा कि चार्ली बस अपनी मॉडर्न डे की प्रॉब्लम्स को एस्केप करने के लिए इस प्रकार की मनगढ़ंत बातें सोच रहा है। हालांकि उसकी जो वाइफ लूजिया थी वो रियल थी, ठीक है। बढ़ते अब हम आगे कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हम देख लेते हैं। तो ये अपना चैप्टर फर्स्ट है The Third Level, दो मार्क्स से तीन मार्क्स में क्वेश्चन आ सकते हैं शॉर्ट आंसर में। तो पहला प्रश्न है कि what does The Third Level refer to, third level से आप क्या समझते हैं? तो जो The Third Level है यार, ये एक एडिशनल फ्लोर था ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन पे, है ना, जबकि जो कि एक इमेजनरी फ्लोर था, है ना। ओरिजिनली वहाँ पर दो ही फ्लोर थे। चार्ली हेलुसिनेट कर रहा था इसको जब एक रात को वो अपने घर पर जा रहा था ना, तो रास्ते में वो सोचते सोचते जाता है इस चीज़ को। नेक्स्ट प्रश्न है कि would Charlie ever go back to the ticket counter on The Third Level to buy tickets to the Galesburg for himself and his wife? तो यहाँ पर बिल्कुल Charlie went looking back for The Third Level that could take him, है ना। तो यहाँ पर पूछा गया कि क्या वो वापस गया था, तो बिल्कुल भाई साहब वापस वो ढूंढने गया था ओल्ड करेंसी लेके, है ना। लेकिन और वो वहाँ पर गेल्सबर्ग इसलिए जाना चाहता था क्योंकि भाई उस टाइम पर कोई वॉर नहीं हुआ था, सब कुछ एकदम शांत था एंड पीसफुल था, तो इसलिए वहाँ पर जाना चाहता था। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए, आप इसको आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। जब आप इसके नोट्स को डाउनलोड करेंगे तो आपको इसका आंसर जो है वो मिल जाएगा, है ना। हालांकि ये अगली स्लाइड में इसका आंसर भी है। What does The Third Level refer to and क्या इसका सिग्निफिकेंस है। उम्मीद है ये चैप्टर पढ़ने के बाद आप आराम से इसका आंसर कर पाएंगे। सो, बढ़ते हैं आगे लॉन्ग आंसर क्वेश्चन की तरफ। चार पाँच छः कितने भी मार्क्स में आ सकता है, है ना, डिपेंडिंग ऑन जो लेटेस्ट पैटर्न है। सो, पहला प्रश्न है कि what do you infer from Sam's letter to Charlie. तो लास्ट लास्ट में सैम जो लेटर लिखता है चार्ली को, उससे आप क्या इन्फर करते हैं, क्या आपको वहाँ पर से समझ में आता है। तो the way Charlie discovered Sam's letter was rather peculiar, है ना, बहुत ही अजीब सा था कि अचानक से उसको लेटर मिल रहा है। और ये फर्स्ट डे कवर था। जनरली फर्स्ट डे कवर के अंदर जो एनवलप के अंदर लेटर रहता है वो खाली रहता है, लेकिन ये जो लेटर था वो खाली नहीं था, इसमें सैम ने कुछ लिख रखा था। सेकेंडली यहाँ पर जो डेट लिखी हुई थी वो अट्ठारह जुलाई एटीन नाइन्टी फोर की लिखी हुई थी, है ना। तो उस टाइम पे तो ना सैम एग्जिस्ट करता था ना चार्ली एग्जिस्ट करता था। तो ऑब्वियस सी बात है कि जो सैम का कैरेक्टर है, ये जो लेटर है, सब कुछ इमेजनरी है।
एक प्रश्न आपके लिए, modern world full of insecurity है, फियर है, वॉर स्ट्रेस है, किन किन वेज से आप इसको ओवरकम कर सकते हो ना। तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है, इसको लिखने की कोशिश करना, इसका आंसर आपको इस पीपीटी में मिल जाएगा। कुछ एमसीक्यूज आपके लिए कि who is the author of third level, तो Jack Finney is the author, option D. Walking या वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट का मतलब क्या होता है, तो एक ऐसी pleasant wish that makes one forget the present, जिससे एक आदमी प्रेजेंट फॉरगेट करके पास में चला जाता है, कहीं और चला जाता है, ऑप्शन ए। थीम क्या है इस लेसन की, तो human tendency of escapism because of the harsh realities of present, option A. Third level क्या सिग्निफाई करता है, तो वही ऑलमोस्ट जो अपनों ने थर्ड क्वेश्चन में पढ़ा, एक ह्यूमन टेंडेंसी जिससे एस्केप किया जाता है प्रेजेंट से पास्ट टाइम्स में। Then walking dreams wish fulfilment है ना, ये भी हमने अभी देखा कि इसका मतलब क्या है, मैं ना अकॉर्डिंग टू साइकेट्रिस्ट, तो चार्ली ने फाइंड किया था The Third Level को ग्रैंड स्टेशन पे, and realisation of his wish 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 to visit the Galesburg, ठीक है, तो ये है अपना सही answer. In what way do we try to overcome the insecurity, है ना, अभी फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चन में भी हमने देखा था इसको, तो आप एंगेज कर सकते हैं अपने आप को प्रैक्टिकल एक्टिविटी में, अच्छी किताबें पढ़ सकते हैं, फ्रेंड्स फैमिली से बात कर सकते हैं, तो all of these is the answer. Significance क्या है 1894 का, तो ये रिप्रेजेंट करता है एक peaceful romantic living time. Then Sam कौन है The Third Level में, तो एक साइकेट्रिस्ट फ्रेंड है चार्ली का, option C. Why did Charlie visit Sam, Charlie visit क्यों करता है सैम को, ताकि वो कंसल्ट कर सके incident of the third level, so option A. Last प्रश्न आपके स्क्रीन पर कि क्या आपको लगता है The Third Level रियली एग्जिस्ट करता है, तो ऑब्वियस सी बात है यार, no, there is the there are only two levels at the station, so option C is the right answer. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम vistas के चैप्टर The Tiger King को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को, और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है। तो हम कंटिन्यू करते हैं अपने मिशन हंड्रेड को, जिसके अंदर हम लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के अनुसार यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। तो chapter second The Tiger King को आज हमें यहाँ पर पढ़ना है, और अगर हम लेटेस्ट सिलेबस को देखें तो चैप्टर फाइव और सेवन ये आपके सिलेबस में नहीं है, इसको आप क्रॉस कर लीजिएगा। वन हम ऑलरेडी यहाँ पर देख चुके हैं, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे कंप्लीट प्लेलिस्ट के। Start करते हैं चैप्टर सेकंड को। कुछ इंपॉर्टेंट शब्द यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जो कि आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे, जिसको आप कीवर्ड्स की तरह यूज़ कर सकते हो। प्रिटेंड करना मतलब क्या होता है कि बिहेव करना इस प्रकार से कि आपने कुछ किया ही नहीं है, है ना, या फिर किसी भी फैक्ट को छुपाना। जैसे बहुत सी बार होता है ना कि घर पे जब आप सो रहे हैं, है ना, रात हो गई है, तो आप सोने का नाटक कर रहे हैं, मतलब आपके माता पिता ने आपके कमरे में एंटर किया और आप मस्त सोने का नाटक कर रहे हैं, जबकि आप पहले क्या कर रहे थे, फ़ोन चला रहे थे। स्ट्रेटेजिक का मतलब होता है एकदम कैलकुलेटेड। स्तुका बॉम्बर, तो ये एक जर्मन बॉम्बर एयरक्राफ्ट है, है ना, जैसे भारत में होती है ना पिनाका मिसाइल, देन उसके बाद आपका ब्रह्मोस मिसाइल। तो इस प्रकार से एक स्तूका बॉम्बर एक एयरक्राफ्ट का नाम है जो कि क्या करता है, वर्ल्ड वॉर सेकेंड के टाइम पे इसने बम ड्रॉप किए थे। देन नेक्स्ट है अपने पास इनडोमिटेबल, मतलब होता है अनडिफिटेबल, जिसको कभी हराया ना जा सके। फाइनल अबॉर्ड मतलब होता है स्वर्ग, डिमाइस मतलब होता है डेथ, फोरटोल मतलब होता है प्रिडिक्शन करना, स्टूपिफिकेशन मतलब होता है एकदम शौक लग जाना, जैसे यहाँ पर इस व्यक्ति को लग रहा है। नेक्स्ट है अपने पास इनंसिएटेड, इसका मतलब होता है क्लियरली किसी भी चीज़ को प्रोनाउंस करना। अब आपको मिलवा देते हैं इस चैप्टर के ऑथर से। तो इस चैप्टर के ऑथर का नाम है रामस्वामी अय्यर कृष्णमूर्ति। अब सिंस इतना बड़ा नाम है तो इन्होंने अपना एक पेन नेम रख लिया है और वो पेन नेम है कालकी। अब ये बहुत सारे जॉनरा में यहाँ पर राइटिंग करते हैं। जॉनरा मतलब क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट आपके सीन्स है ना, जैसे आपका रोमांटिक हो गया, देन आपका कॉमेडी हो गया, एक्शन, थ्रिलर, तो हर एक प्रकार की जॉनरा में ये अच्छे से यहाँ पर काम करते हैं। और he is well known for his editorial and political writings के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। ये जो टाइगर किंग चैप्टर है ये बेसिकली एक सटायर है, है ना, ये मतलब हास्य व्यंग है। सटायर मतलब क्या होता है कि एक ह्यूमरस वे में किसी को ताना मार देना, और जिसने यहाँ पर रीडर्स को बहुत ही कमाल तरीके से इम्पेक्ट किया है। तो बढ़ते हैं अपन आगे और एक ब्रीफ प्लॉट देख लेते हैं कि जो टाइगर किंग चैप्टर है इसमें क्या-क्या यहाँ पर बातें हैं। तो यार ये जो स्टोरी है ये एक पीस ऑफ सटायर है, जैसे मैंने आपको सटायर का मतलब बताया है, हास्य व्यंग है ना, किस पे सटायर है, किस पे व्यंग यहाँ पर मारा जाता है। तो on the pride and obstinate of those in power, तो उन लोगों पे जो कि बहुत ज़्यादा ईगो में रहते हैं, बहुत ज़्यादा प्राइड है जिनको अपनी पावर का, उनके ऊपर ये एक सटायर है। यहाँ पर हमें महाराजा ऑफ प्रतिबंधपुरम की कहानी पढ़ने को मिलेगी, जहाँ पर बताया गया है कि उनको वेरियस टाइटल से नवाजा जाता था, है ना, जैसे जंग जंग बहादुर, जंग जंग जिलानी, महाराजाओं के महाराजा, महाराजाधिराज, है ना, शत व्याघ्र संहारक, तो इस प्रकार से बहुत सारे नामों से इनको बुलाया जाता था। और बट बेस्ट उनको द टाइगर किंग के नाम से जाना जाता था। जैसे यार राजा का जन्म होता है तो जो ज्योतिष लोग हैं उन्होंने प्रेडिक्ट कर दिया था कि ये राजा मरेगा, ठीक है, तो प्रेडिक्शन कर दी कि ये जो बच्चा है जो पैदा हुआ है एक दिन इसकी मौत होगी। The prediction that he would die due to a tiger, है ना, तो अब भाई प्रेडिक्शन तो कोई भी कर देगा कि ये मरेगा, है ना, जन्म जो लेता है वो मरता ही है, लेकिन कैसे मरेगा वो प्रेडिक्ट करना बड़ी बात है। तो वहाँ पर जो राज ज्योतिषी थे उन्होंने प्रेडिक्ट कर दिया कि भाई ये जो बच्चा है ये एक टाइगर के कारण मरेगा। महाराजा जैसे जैसे बड़े हुए, है ना, तो उनको इस भविष्यवाणी के बारे में याद दिलाया गया कि महाराजा एक बार आपके बारे में भविष्यवाणी की गई थी कि आप टाइगर से मरेंगे।
तो फिर भाई साहब राजा ने उसको दिल पे ले लिया, ईगो है ना हर्ट हो गया राजा का कि महाराजा और टाइगर से मरेगा, अभी देखते हैं, है ना, टाइगर बी अवेयर, है ना। तो भाई ने बोल दिया था सारे टाइगर्स भाई से बच के रहना। तो अब वो चले जाते हैं भाई साहब टाइगर हंटिंग एक्सपीडिशन पे, मिशन टाइगर वहाँ पर हो जाता है, जैसे अपना मिशन हंड्रेड चल रहा है। तो after hunting down the first tiger, जैसे ही भाई साहब पहले टाइगर को शूट किया जाता है तो सीधा वो पहुँच जाता है एस्ट्रोलॉजर के पास, कह रहे एस्ट्रोलॉजर साहब ये देखो, बोल रहे थे आप टाइगर मुझे निपटाएगा, मैं टाइगरों को निपटा रहा हूँ। तो फिर चीफ एस्ट्रोलॉजर बोलते हैं कि महाराजा 99 टाइगर्स तो आप मार लोगे, लेकिन जो सोवा टाइगर होगा उससे आपको बचकर रहना होगा। तो king was very proud after killing 99 tigers, है ना, जैसे तैसे करके किंग 99 टाइगर्स को निपटा देता है। And now was very anxious and curious to kill the last one, और लास्ट टाइगर को मारने के लिए बहुत ज़्यादा क्यूरियस रहता है। He was lastly able to find the hundredth tiger, सौवा टाइगर भी फाइनली उसको मिल जाता है ना, जो उसके दरबान में दीवान साहब रहते हैं, वो दीवान साहब उसको टाइगर ढूँढने में मदद कर देते हैं। बहुत ज़्यादा ढूंढा जाता है भाई साहब, फिर वो टाइगर मिलता है। एंड uh, राजा उस पर गोली चला देता है और राजा को लगता है कि टाइगर मर गया, और पूरे उसमें अपने किंगडम में है ना वो अनाउंस करवा देता है कि राजा ने सौ टाइगर मारे, है ना। और बिल्कुल राजा भी एकदम फुल हो गया था अपने प्राइड से, कह रहे भाई जिस टाइगर का मेरी कुंडली में लिखा था कि ये मुझे मारेगा, मैंने सौ टाइगर निपटा दिए हैं। बट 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 लेकिन जो लास्ट टाइगर, जो हंड्रेड टाइगर को वो गोली मार रहे थे, वो गोली उस टाइगर के कान के यहाँ से निकली और वो टाइगर मरा नहीं था। फिर बाद में उस टाइगर को जो भी आसपास के सैनिक थे उन लोगों ने उस टाइगर को मार दिया था, है ना। तो इस प्रकार से मतलब राजा के मन में तो ऐसा है कि उसने सौ टाइगर मार लिए हैं, लेकिन असल में कितने टाइगर मरे हैं राजा से? नाइन्टी नाइन ही मरे हैं। So the king unaware of the fact कि भाई टाइगर मैंने ही मारा है, है ना, उसको तो लगा सौ ही टाइगर मैंने ही मारे हैं, और वो अपने बच्चों के साथ, अपने है ना पूरे फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना स्टार्ट कर देता है। उसके बेटे का बर्थडे आता है, तो अब सिंस The Tiger King इतना ज़्यादा टाइगर से एसोसिएट हो चुका था कि वो अपने बेटे को भी एक वुडन टाइगर गिफ्ट करता है ना, लकड़ी का टाइगर। तो जब वो अपने बेटे के साथ उस वुडन टाइगर से खेल रहा होता है तो एक फांस, है ना, फांस मतलब एक छोटा सा पीस ऑफ वुड उसके हाथ में चुभ जाता है, राइट हैंड में। अब वो जो फांस उसके राइट हैंड में चुभती है तो वहाँ से इन्फेक्शन पूरी बॉडी में फैल जाता है। सर्जन्स आते हैं, सर्जन्स उसको ट्रीट करते हैं, है ना, वो वहाँ पर ट्रीट तो करते हैं, आके वो बोलते हैं बाहर, है ना, वो भी व्यंग कसते हैं कि अरे ऑपरेशन तो हमारा सक्सेसफुल हो गया, लेकिन हम राजा को नहीं बचा पाए, है ना, मतलब फांस तो हमने निकाल दी बाहर लेकिन राजा नहीं बचा। Thus the astrologer's prediction turned true and uh, king died due to a tiger, है ना, टाइगर के कारण ही उसकी मृत्यु हुई।
सो Tiger King एक सटायरिकल स्टोरी है एंड कल्कि ने यहाँ पर सटायर, आयरनी, ह्यूमर इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल किया है इस स्टोरी को और ज़्यादा बेहतर तरीके से व्यूअर्स तक या रीडर्स तक पहुँचाने में। यहाँ पर वो lack of prudence and wickedness in the powerful man को दर्शा रहे हैं कि कैसे इतना ज़्यादा पावरफुल आदमी एक छोटी सी भविष्यवाणी के पीछे भाई साहब उसने अपना पूरा जीवन ही ऑलमोस्ट लगा दिया और यहाँ पर कहीं ना कहीं उसकी विवेक की कमी देखने को साफ मिलती है, है ना। और दुष्टता इसलिए क्योंकि अपनी प्रजा पर ध्यान देने के बजाय वो टाइगर्स को मार रहा था, है ना। और टाइगर्स को मारना भी थोड़ा ना एक अच्छा काम है, बेसिकली यहाँ से तो इकोलॉजिकल बैलेंस पूरा बिगड़ जाएगा। अगर जो टाइगर है वही निपट जाएगा तो भाई साहब जो उसके नीचे वाली फूड चेन में पॉपुलेशन वो बढ़ जाएगी और वो at the end of the day पूरी इकोसिस्टम को बर्बाद कर देगी। तो बिल्कुल अच्छा काम नहीं कर रहा था वो। एंड uh, यहाँ पर इस स्टोरी के अंदर कहीं ना कहीं ह्यूमर का भी इस्तेमाल किया गया है ताकि uh, ये जो ईगोसेंट्रिक किंग है, है ना, और उसके सेल्फिश नेचर को यहाँ पर लोगों के सामने रखा जा सके। इस स्टोरी में एक भगोड़ेपन की भी बात है of one's power and life, है ना, कि कैसे एक व्यक्ति अपने पावर में इतना चूर हो जाता है कि उसको बाकी चीज़ों की फिक्र ही नहीं रहती। इस स्टोरी के अंदर क्राइम, पनिशमेंट, इन सारी चीज़ों की भी बात की गई है। एक प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि सटायर का मीनिंग क्या होता है, है ना, बार बार ये शब्द आ रहा है। तो सटायर मतलब क्या होता है यार, it is a way of denouncing. Denouncing मतलब निंदा करना ऑफ पीपल या आइडियाज़ एकदम फनी वे में, है ना। तो जैसे मैंने आगे लिखा हुआ भी था कि बेसिकली हास्य और व्यंग, है ना, तो हास्य व्यंग या आप बोल सकते हैं कि ह्यूमर में किसी सामने वाले व्यक्ति की निंदा करना, उसको ताना मार देना। अब कैरेक्टर स्केचेस को भी हम देख लेते हैं, है ना। तो डायरेक्ट प्रश्न आता है कि किंग का आपको कैरेक्टर स्केच यहाँ पर लिखना है। तो जो महाराजा ऑफ प्रतिबंधपुरम थे बहुत ही ज़्यादा बहादुर थे, करेजियस थे and he was very self obsessed, है ना। एक बार अगर बोल दिया किसी ने टाइगर आपको मारेगा तो भाई फिर तो अब मैं टाइगर को देखता हूँ, है ना, टाइगर्स बी अवेयर। देन uh, यहाँ पर वो ऑलमोस्ट 99 टाइगर्स को किल कर देते हैं, है ना। वो राजा बनते हैं जब वो 20 साल की उम्र के रहते हैं एंड uh, जैसे वो बड़े होते हैं तो वहाँ पर उनके लिए पहले से प्रिडिक्शन कर दी जाती है कि टाइगर के कारण इनकी मृत्यु होगी। He was an impulsive and irrational person who used to change the laws according to his mood, है ना, अपने मूड के अनुसार वो लॉज को बदल देता था। जैसे एक बार की बात है, आ, उसने 70 टाइगर मार दिए थे, है ना, तो 70 टाइगर मार दिए थे। अब वहाँ पर क्या हुआ था कि टाइगर्स की कमी हो गई थी, या फिर कुछ टाइम पहले ही टाइगर्स की कमी हो गई थी, तो उन्होंने लॉ पास कर दिया कि अब सिर्फ और सिर्फ कौन टाइगर मारेगा, सिर्फ राजा ही टाइगर मारेगा, उसके अलावा कोई टाइगर नहीं मारेगा। तो उसी टाइम पे एक ब्रिटिश ऑफिसर, बहुत हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर जिसको दुराई के नाम से जाना जाता था, वो आता था। तो वो आता है और बोलता है कि राजा मेरे को टाइगर मारना है और टाइगर मार के उसके साथ फ़ोटो खिंचवानी है। तो दीवान साहब मैसेज पहुंचाते हैं कि नहीं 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 राजा जी, टाइगर नहीं मारने देंगे आपको।
अब सिंस ये ब्रिटिश टाइम है है ना, और बड़े ब्रिटिश ऑफिसर को आपने नाराज़ कर दिया तो वो आपकी गद्दी को भी छीन सकता था ना। तो बिल्कुल जो राजा था वो अपनी गद्दी छिनवाने तक की पोजीशन पे आ गया था। लेकिन फिर जैसे तैसे वो मैनेज करता है है ना, कलकत्ता से पचास डायमंड की रिंग्स मंगवाई जाती है और जो दुराई की पत्नी है उनको उसको भेजा जाता है है ना। और ये सोचते हैं दीवान साहब और राजा तो ये सोचते हैं कि यार ठीक है चलो एक हाथ दो अंगूठी रख लेंगे और बाकी वापस कर देंगे। लेकिन भाई साहब वहाँ पर तो जैसे वो भेजते हैं थैंक यू मैसेज उधर से आ जाता है। तो तीन लाख रुपए की अंगूठियाँ, है ना, जो कि आप मान के चलो आज के टाइम पर तीस पैंतीस करोड़ रुपए है है ना, इतने रुपयों का उसको नुकसान होता है। लेकिन फिर लास्ट में राजा बोलता है कि चल हटा यार सावन की घटा, है ना, वो रिंग गई तो गई, लेकिन एटलीस्ट मैंने अपना किंगडम तो बचा लिया। और उसी टाइम पे वो एक और थोड़े दिन बाद, है ना, वो सिंस सत्तर टाइगर मार लेता उसके बाद टाइगर ख़त्म हो जाते हैं। तो फिर वो शादी सिर्फ इसी कारण से करता है कि यार ऐसी, है ना, दीवान साहब ऐसी लड़की ढूंढो जिसके यहाँ पर टाइगर की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा हो। तो फिर टाइगर की पॉपुलेशन जहाँ पर सबसे ज़्यादा होती है वहाँ पर उसकी शादी की जाती है। तो 99 टाइगर्स ऐसे मार लेता है, लेकिन लास्ट टाइगर फिर उसको नहीं मिलता है। तो जो दीवान साहब है ना, दीवान मतलब उसके दरबार में एक उसका स, मतलब सहायक है ना, जो उसकी सहायता करता हो, जैसे अकबर बीरबल, तो बीरबल क्या है, दीवान है एक प्रकार का। तो दीवान साहब नाइन्टी नाइन्थ के बाद हंड्रेड टाइगर की व्यवस्था कर देते हैं, जो कि ऑलमोस्ट अधमरा रहता है। और उसके आगे की कहानी तो मैंने आपको बताई है। देन इसके बाद दीवान का भी कैरेक्टर स्केच कई बार पूछ लेते हैं। तो वो राजा के दरबार में था, सीनियर दरबारी था, लेकिन उसके पास कोई खास पावर नहीं थी, राजा से डरता था वो, एंड uh, बिल्कुल उसके रहमो करम पे वो जिंदा था। And he was a sensible and generous man, and लेकिन उसको इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं मिल पाती थी। देन uh, वो राजा की मदद करता है कई बार और उसको वैल्यूएबल सजेशंस भी देता है, जैसे वो uh, तीन लाख की अंगूठियाँ देने का सजेशन वो इनका ही था। देन हंड्रेड टाइगर को वो यहाँ पर राजा के लिए अरेंज भी करवाता है। अब टाइटल को अगर हम देखें, सेटिंग को देखें, तो स्टोरी एक एरा बताती है डिक्टेटोरियल और इरेटिक रूलर का, है ना, मतलब जो तानाशाही रवैये का रूलर है। Kalki takes us in the time of British rule, जहाँ पर किंग सुप्रीम पावर थी और जो किंग के आसपास ही पूरा रूल चला करता था। एंड uh, ये जो टाइटल है यार, ये भी बहुत ही कमाल का टाइटल है, The Tiger King, क्योंकि ये जो पूरी स्टोरी है वो एक टाइगर और किंग के अराउंड ही रिवॉल्व कर रही है। देन उसके बाद people gave the infant prince the title the Tiger King when astrologers predicted his death due to tiger. तो वहाँ पर जितने भी लोग थे, है ना, uh, उस राज्य के, उन्होंने इस दस दिन के बच्चे को The Tiger King का नाम दे दिया था, जब चीफ एस्ट्रोलॉजर ने प्रेडिक्ट किया था कि इसकी मौत टाइगर से होगी। तो यहाँ की भी ब्रीफ कहानी मैं आपको बता देता हूँ कि क्या होता है कि जब बच्चे का जन्म होता है, है ना, दस दिन का बच्चा होता है और पूरी सभा में वो बच्चा बैठा हुआ रहता है। तो तभी वहाँ पर ज्योतिषी बोलते हैं कि इस बच्चे की मृत्यु होगी। तो वो दस दिन का बच्चा बोल पड़ता है, मिरेकल हो जाता है, चमत्कार हो जाता है। दस दिन का बच्चा बोलता है कि अरे पंडित जी ये तो सभी को पता है कि मृत्यु होगी, लेकिन आप ये बताइए कि मृत्यु कैसे होगी तो मैं आपको मानूं। तो बोलते हैं कि आपका जन्म बुल की राशि में हुआ है, बुल और टाइगर दोनों एनिमीज़ हैं, तो आपकी जो मृत्यु है वो कैसे होगी, वो टाइगर के कारण होगी। तो फिर वो बोलता है टाइगर्स बी अवेयर, है ना, सारे टाइगर्स अवेयर हो जाएं। देन इसके बाद अगर एक छोटी सी समरी हम देखें तो The Tiger King काल्की ने लिखी है, ग्रेट वॉरियर की स्टोरी है, है ना, और ज्योतिषी प्रेडिक्ट करते हैं महाराजा की डेथ जब वो सिर्फ दस दिन के थे। एंड जैसे जैसे वो बड़े होते हैं तो उनका मिशन टाइगर चालू रहता है और वो अपने राज्य के सभी टाइगर्स को मार देते हैं। 99 टाइगर्स को मारते हैं, लास्ट में दिक्कत आती है। अल्टीमेटली किंग की डेथ जो होती है, है ना, he die due to a tiny piece of wood erupting from the wooden tiger. So wooden tiger के कारण ही लास्ट में उनकी मृत्यु होती है। आयरनी इस स्टोरी की यही है कि he was killed by the hundredth tiger and thus making the prediction true, है ना। तो सोवे टाइगर से एक तरह से वो मरा था और प्रेडिक्शन भी सही हो गई थी। दो प्रश्न आपके लिए कि why was the king anxious to kill hundredth tiger and did the prediction come true. So जो किंग था इतना एंशियस इसलिए था सोवे टाइगर को मारने के लिए क्योंकि 99 तो उसने मार दिए थे और अगर वो एक मार देगा तो भाई फिर कोई फियर ऑफ डेथ नहीं रहेगा। क्या प्रेडिक्शन सही हुई? तो ऑब्वियसली हंड्रेड जो टाइगर है उसने उसको किल किया एंड uh, वो पूरी आपको वुडन वाली स्टोरी लिखनी रहेगी। बढ़ते हैं आगे, कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देख लेते हैं, है ना, ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस हैं। तो पहला प्रश्न है कि The Tiger King ने अपना नाम कैसे एक्वायर किया? तो महाराजा ऑफ प्रतिबंधपुरम को The Tiger King के नाम से जाना जाता था और पूरे लाइफ में ही जो राजा की टाइगर ने डोमिनेट किया। उन्होंने सत्तर टाइगर मार दिए थे। देन उसके बाद उन्होंने शादी करी, शादी भी वहाँ पर करी जहाँ पर से वो बाकी के बचे तीस टाइगर को मार सकें। और साथ ही बचपन में एक भविष्यवाणी भी हो गई थी कि इसको टाइगर मारेगा, तो पूरी प्रजा ने उनका नाम The Tiger King रख दिया। हाउ डिड ब्रिटिश जो महाराजा है उन्होंने प्लीज़ किया हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर को, है ना, वही वाली कहानी जो मैंने आपको बताई थी कि हाई रैंकिंग ऑफिसर आया और राजा ने मना कर दिया उनको टाइगर हंट के लिए। लेटर उनको मनाने के लिए पचास सैंपल एक्सपेंसिव डायमंड रिंग के भेजे गए जिसको उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया and all the rings were accepted और इससे उनको तीन लाख रुपए का नुकसान भी हुआ, लेकिन वो ब्रिटिश ऑफिसर मान गया। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए कि what is the reason for the Tiger King sudden decision to marry, है ना, क्या इसका रीज़न था तो आप बताना, मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है। लॉन्ग आंसर प्रश्न डिस्क्राइब अपने को करना है effort made by the Tiger King to achieve the target. तो चीफ एस्ट्रोलॉजर ने भविष्यवाणी करी थी कि इनकी जो मौत है वो टाइगर के कारण होगी और स्पेशली सोवे टाइगर के कारण। तो एस्ट्रोलॉजर को रॉन्ग प्रूव करने के लिए, अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए उन्होंने टाइगर हंट को स्टार्ट कर दिया। इनिशियली बिल्कुल मस्त तरीके से अपने मिशन में आगे बढ़ रहे थे। कुछ डेंजर्स और डिफ़िकल्टी भी आई, कई बार टाइगर उन पर अटैक कर देता था, है ना, और टाइगर अटैक करने के बाद फिर वो हाथ से फाइट करके उस टाइगर को निपटाते थे, लेकिन हमेशा जीत राजा की होती थी। 99 टाइगर इस प्रकार से उन्होंने मार दिए, लेकिन अभी एक टाइगर मारना बाकी था। तो दीवान को पता था कि भाई साहब अगर जल्दी से टाइगर नहीं मिला तो हमारे लिए घातक है। तो पीपल्स पार्क इन मद्रास, ठीक है, इसको आप हाईलाइट कर लीजिएगा। पीपल्स पार्क इन मद्रास से एक टाइगर लाया गया जो कि ऑलमोस्ट अधमरासा था और उसको जंगल में छोड़ दिया गया। फिर राजा जैसे शिकार करने गए तो बहुत हैप्पी हुए, कह रहे मिल गया मिल गया मिल गया टाइगर। तो वो जैसे वहाँ पर उसको गोली लगाते हैं, गोली वो एम मिस हो जाता है, हिट नहीं होती, लेकिन राजा को वो टाइगर बेहोश हो जाता है ना, तो राजा को लगा मर गया और राजा फिर वहाँ से चले जाते हैं। फिर आसपास के लोगों को पता लगता है कि भाई ये तो नहीं मरा, लेकिन अगर राजा को बोलेंगे तो वो क्या पता गुस्सा करें, तो वो लोग ही उस टाइगर को मार देते हैं और पूरे शहर में उसकी सवारी निकाल देते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके लिए है कि when did the tiger king stand in danger of losing his kingdom and कैसे उन्होंने इस डेंजर को हटाया, तो वही वाली कहानी लिखनी है ब्रिटिश ऑफिसर वाली। कुछ एमसीक्यूज आपके लिए, author of the Tiger King कौन है, तो option A Ramaswamy Iyer. Author का पेन नेम क्या है, कल्कि, ऑप्शन सी। थीम क्या है इस स्टोरी की कि सभी बर्ड्स एनिमल्स इंपॉर्टेंट है इकोलॉजिकल बैलेंस को मेंटेन करने के लिए। किस इशू पे यहाँ पर ये एक सटायर है, तो on the false pride, ego, stubbornness, है ना, स्टबॉर्ननेस मतलब अड़ियलपन of the powerful people. Under whose rule were the kings living, किसके राज्य में वो रह रहे थे, तो under the thumb rule of British, है ना, तो ब्रिटिशर्स की वहाँ पर चलती थी मेन। दुराई सैनी कौन है, तो दुराई, दुराई की wife Durai Saini, so option C, एक ग्रीडी वुमेन जिस जो कि वाइफ थी हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर की। Then who is the tiger king in the story, tiger king कौन है, तो Jilani Jung Jang Bahadur, option A. What did the astrologer predict, तो उन्होंने प्रेडिक्ट किया था कि the king will be killed by hundredth tiger, option C. What did the king utter to the astrologers prediction, तो उन्होंने बोला था टाइगर्स बी अवेयर, है ना, तो ऑप्शन बी। लास्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि व्हेन डिड प्रिंस मैरी, तो प्रिंस ने शादी कब करी, तो after killing all the tigers in the state, अपने खुद के स्टेट में जैसे सारे टाइगर्स खत्म हो गए थे फिर उन्होंने शादी करी।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम vistas के chapter journey to the end of the earth को यहाँ पर देखने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है।
तो आइए अब हम आगे बढ़ाते हैं अपने मिशन 100 को और लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर चल रहे हैं। चैप्टर 3 अपने पास vistas का जो कि journey to the end of the earth, तो बहुत ही कमाल का ये वाला चैप्टर है। अगर हम लेटेस्ट सिलेबस को देखें तो हम यहाँ पर already the third level tiger king को कवर कर चुके हैं और आज के इस लेक्चर के अंदर हम journey to the end of the earth को कवर करने वाले हैं जिसको दिशानी दोषी के द्वारा लिखा गया है।
तो हम जान लेते हैं कि क्या अपना फ्लो रहेगा। तो फ्लो कुछ इस प्रकार का रहेगा कि हम सबसे पहले देखेंगे ऑथर के बारे में, फिल्म, फिर हम देखेंगे कि क्या प्लॉट है, थीम देखेंगे, सेटिंग टाइटल को हम देखेंगे और फिर हम यहाँ पर अच्छे से समरी को देखने वाले हैं। तो तिशानी दोषी के द्वारा इस चैप्टर को लिखा गया है। कुछ छोटी सी बातें इनके बारे में हम देख लेते हैं ताकि हमें इस चैप्टर का बैकग्राउंड और अच्छे समझ में आएगा। तो तिशानी दोषी का जन्म मद्रास में हुआ था और ये एक बहुत ही फेमस जर्नलिस्ट, पोएट, डांसर हैं जिनका गुजराती ओरिजिन है और इनको बहुत सारे प्रेस्टीजियस अवार्ड्स से भी नवाजा जा चुका है। तो कुछ इंपॉर्टेंट शब्द देख लेते हैं जो कि आप जब vistas के एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा आपके काम में आएंगे। तो यहाँ पर पहला शब्द है एमलगेमेटेड। अमलगेमेटेड मतलब होता है दो चीज़ों को कंबाइन करना। सुपर कॉन्टिनेंट, तो अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ी है क्लास टेंथ तक तो आपने देखा होगा कि यार एक कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी रहती है अल्फ्रेड वेगनर की। इसके अंदर सबसे पहले जो पूरा अपना विश्व था वो क्या था, एक सिंगल लैंड मास था जिसको हम पेंजिया के नाम से जानते थे, जो कि आप इमेज में देख सकते हो। फिर over the period of time various forces ने वहां पर एक्ट किया और ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। एक होता है अपने पास लोरेशिया और नीचे वाला पार्ट है अपना गोंडवाना लैंड। तो जैसे आप यहाँ पर इमेज में अगर देखेंगे तो आज का Africa, South America, Antarctica, India, Australia, ये सारे जो कंट्रीज हैं ये पार्ट हैं गोंडवाना लैंड के। फिर आगे चलकर और ज़्यादा डिविजन्स हुए और आज का जो मॉडर्न वर्ल्ड है वो आपको देखने को मिलता है, जिसमें अंटार्कटिका एकदम सबसे नीचे साउथ पोल पे है, है ना, उसके ऊपर अफ्रीका, साइड में अपना एशिया, देन इधर उसके ऊपर चलते हैं तो यूरोप, इस साइड चलते हैं तो ऊपर की साइड नॉर्थ अमेरिका, नीचे की साइड साउथ अमेरिका। तो इस तरह का आज हमारे पास सात कॉन्टिनेंट्स देखने को मिलते हैं। तो इसी सुपर कॉन्टिनेंट की बात की जा रही है जो कि एक गोंडवाना लैंड है ना, जिससे इंडिया और अंटार्कटिका दोनों ही एक समय पर जुड़े हुए थे। थ्राइव मतलब होता है फ्लरिश करना, प्रॉस्पर करना। देन कॉर्डिलेरियन फोल्ड्स, तो ये एक माउंटेन चेन है, है ना, जैसे अपने भारत के अंदर होती है हिमालयास, ऐसे Cordilleran folds. Then pre Cambrian granite shields, तो यहाँ पर एक जियोग्राफिकल टाइम स्केल के बारे में बात की जा रही है। माइंड बॉगलिंग का मतलब होता है भाई साहब एकदम ओवरवेलमिंग, कोई चीज़ बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स निकल जाए तो हो जाएगी अपने पास माइंड बॉगलिंग। देन इसके बाद अगला आ जाता है फ्रिजिड। फ्रिजिड मतलब होता है कोल्ड टेम्परेचर, तो ये भी जोग्राफिकल टर्म है जिसके अंदर आपने पढ़ा होगा फ्रिजिड, टॉरिड, है ना, तो उसके अंदर जो फ्रिजिड टर्म आती है जो कि एकदम पोल्स का आपका वातावरण रहता है। देन डिसोलेट मतलब क्या होता है, डिसोलेट का मतलब होता है अनहैबिटेड प्लेस, मतलब एक ऐसी प्लेस जहां पर बिल्कुल कोई रहता ना हो और एक इंप्रेशन ऑफ एम्प्टीनेस वहां पर आपको देखने को मिले। देन इसके बाद Start करते हैं इस चैप्टर की समरी को। तो for a South Indian man travelling to Antarctica from Madras, तो ये जर्नी कहाँ से Start होती है, मद्रास से Start होती है। और एक साउथ इंडियन मैन के पर्सपेक्टिव से यहाँ पर बोला जा रहा है कि यार uh, उसने यहाँ पर नो टाइम जोन्स, छः चेक पॉइंट्स और तीन वाटर बॉडीज को यहाँ पर देखा था जब मद्रास से या चेन्नई से वो जर्नी चली थी अंटार्कटिका तक।
तिशानी दोषी ने ट्रेवल किया था southern end of the earth को along with the expedition group, है ना। एक्सपीडिशन मतलब क्या होता है, एक ऐसी यात्रा जो कि किसी पर्पस से की गई हो, है ना, एजुकेशनल पर्पस बेसिकली। तो इस कंप्लीट ग्रुप का नाम था स्टूडेंट ऑन आइस प्रोग्राम, और ये बेसिकली एक ऐसा प्रोग्राम था जो कि प्रोवाइड करता है यंग माइंड्स को एक अपॉर्चुनिटी जिससे वो जो भी रियलिस्टिक चेंजेस हो रहे हैं क्लाइमेट के अंदर, वर्ल्ड के अंदर, उसको देख पाएँ और आगे चलकर अगर वो फ्यूचर पॉलिसी मेकर्स बनते हैं तो उसके ऊपर एक्शंस ले पाएँ। तो according to the founder of the organisation, जिसने इस स्टूडेंट ऑन आइस ऑर्गेनाइजेशन को फाउंड किया था, उसका यही था भाई साहब मानना कि जो young versions of future policy makers हैं, सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि हम यंग बच्चों को क्लाइमेट चेंज के बारे में बताएं, क्योंकि भाई साहब अभी की जो बूढ़ी जनरेशन है वो तो कुछ समय बाद निकल जाएगी, लेकिन आगे आने वाली जो जनरेशन है उसी को आगे के लिए पॉलिसीज़ बनानी है। और अगर अभी से ही वो जान जाएगी कि क्या इंपैक्ट होते हैं क्लाइमेट चेंज के, ग्लोबल वार्मिंग के, तो उसको अभी से ही कंट्रोल करने में वो जनरेशन जुट जाएगी। यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर अंटार्कटिका के बारे में बताया जाता है, जो कि one of the most coldest, driest and windiest continent है पूरे विश्व के अंदर। As far as I can see, it is completely white and uninterrupted blue horizon, है ना। ब्लू होराइजन मतलब बिल्कुल नीला नीला आसमां और एक बर्फ़ की चादर आपको अंटार्कटिका में देखने को मिलेगी, है ना। वहाँ पर कोई बड़े बड़े हाई वो सिटी स्क्रेपर्स नहीं है, है ना, बड़े बड़े बिल्डिंग्स नहीं है जैसे बुर्ज खलीफा टाइप। तो वहाँ पर बस आपको बर्फ़ और आसमान दो चीज़ देखने को मिलेगी। अब ये बहुत ही शॉकिंग है to believe that India and Antarctica एक समय पर एक ही धरती के पार्ट थे, मतलब एक ही पीस ऑफ लैंड के वो पार्ट थे। जैसे आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं, लॉरेशिया एंड गोंडवाना लैंड। लॉरेशिया तो ऊपर निकल गया, नीचे आ गया अपने पास गोंडवाना लैंड। तो गोंडवाना में आप देख सकते हो अंटार्कटिका और इंडिया बिल्कुल जुड़े हुए हैं, है ना। तो कई सौ साल पहले क्या था, दोनों जुड़े हुए थे, लेकिन फिर over the period of time दोनों अलग अलग हो गए। इंडिया ऊपर की तरफ निकल गया, अंटार्कटिका नीचे की तरफ रह गया। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है रिसर्च पर्पज से, अभी आगे हम देखेंगे कि कैसे, है ना। तो दोनों सेम सुपर कॉन्टिनेंट गोंडवाना के पार्ट थे and they got separated and segregated into countries, है ना, जो कि आज हम आज का जो मॉडर्न वर्ल्ड देखते हैं उसके अंदर सात कॉन्टिनेंट्स और uh, अनगिनत देश हैं, है ना। तो उस टाइम पे ये सिर्फ दो पार्ट्स में डिवाइडेड था। Antarctica had a warmer climate until then, despite human civilization around the globe it still remains in the pure form, ठीक है। तो एक समय अंटार्कटिका जो का भी जो क्लाइमेट था वो रहने लायक था, वो एकदम वार्म था, लेकिन फिर जैसे जैसे वो नीचे के साइड ड्रिफ्ट हुआ तो फिर क्या हो गया, उसका जो क्लाइमेट है वो कोल्ड हो गया। लेकिन आज भी अगर हम देखें तो अंटार्कटिका की जो ज़मीन है वो सबसे प्योर है, है ना, क्योंकि उस पर कोई एक्सप्लॉइटेशन नहीं किया गया है। जैसे यार इंडिया में तो भाई सब पूरे रिसोर्सेज का मस्त तरीके से एक्सप्लॉइटेशन चल रहा है, है ना। बहुत सारी मतलब वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन हमारी इंडिया की हो चुकी है और आगे चलकर वर्ल्ड की नंबर वन होने वाली है, तो बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज का एक्सप्लॉइटेशन हो चुका है। लेकिन अंटार्कटिका एक ऐसी जगह जो कि अभी तक प्योर है और वहाँ पर रिसोर्सेज का एक्सप्लॉइटेशन नहीं हुआ है।
Now being a South Indian sun worshipping guy, ये बहुत ही अनइमेजिनेबल था ऑथर के लिए इस तरह की प्लेस को विजिट करना जहाँ पर 90% बर्फ़ हो, है ना। आप मतलब अगर साउथ इंडिया से बिलोंग करते हैं, आपने अगर देखा है वहाँ का वातावरण, क्लाइमेट, टेम्परेचर, तो भाई साहब वहाँ पर बर्फ़बारी का कोई लेना देना नहीं है, है ना। बर्फ़ सिर्फ उनको एक जगह देखने को मिलती है और वो है फ्री रेफ्रिजरेटर, है ना। तो एक साउथ इंडियन गाय जो भाई साहब दिन रात सन देखने का आदी है, धूप का आदी है, वो वहाँ पर 90% ऑफ द वर्ल्ड की आइज़ को एक जगह देख रहा है, तो ये बहुत ही ज़्यादा एक अनइमेजिनेबल, अ, सिचुएशन बनती है। और ये जो प्लेस है it is so quiet that is only interrupted by the snow avalanches. तो भाई साहब कभी कभार जो बर्फ़ के तूफान है वो यहाँ पर आ जाते हैं, इसके अलावा भाई साहब कोई भी यहाँ पर इंटरप्शन नहीं है। It is home to lot of evidences that it can give a glimpse of the past. At the same time Antarctica help us to foresee the future. तो यहाँ पर से क्वेश्चन भी आता है कि यार अंटार्कटिका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ से पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों का अंदाजा लगा सकते हैं। पास्ट का क्यों? क्योंकि भाई साहब ये purest form of the land है। थोड़ा सा अगर आप जमीन को खोदोगे, मैंने मतलब बर्फ के नीचे जाओगे, तो you will find the land जो कि इंडिया में आज से हजारों लाखों साल पहले रही होगी। तो वही लैंड बिल्कुल प्योर फॉर्म में अनएक्सप्लॉइटेड आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो बिल्कुल जो भी आपको एक्सपेरिमेंट करना है वो आराम से आप वहाँ पर कर सकते हो। प्रेजेंट आप कैसे देख सकते हो भाई साहब? प्रेजेंट तो वहाँ पर आप जाओगे तो आपको दिखेगा ही सही है ना, उसमें तो कोई दो राय नहीं है। और फ्यूचर, क्योंकि भाई साहब क्लाइमेट चेंज का जो असर है वो अंटार्कटिका जैसे कॉन्टिनेंट में आपको साफ-साफ देखने को मिलता है कि कैसे वहाँ पर बर्फ़ पिघल रही है, कैसे जो सी का लेवल है वो राइज हो रहा है। तो अगर प्रॉपर एक्शंस नहीं लिए गए तो भाई साहब जितने भी हमारे दूसरे कॉन्टिनेंट्स हैं जिस पे अभी लाइफ एग्जिस्ट करती है, जहाँ पर लोग रहते हैं, वो भी एक समय के बाद क्या हो जाएंगे, वो एक समय के बाद तबाह हो जाएंगे और, अ, बहुत ज़्यादा बुरा इम्पैक्ट इसका उन पे पड़ेगा। तो हम फ्यूचर भी यहाँ पर से देख सकते हैं। तो ये एक ऐसी प्लेस है जहाँ पर एक, जैसा मैंने आपको बताया कि ग्लोबल वार्मिंग का आपको थ्रेट एक्चुअली में देखने को मिलता है, आपको अपने सामने बर्फ़ पिघलती हुई दिखती है। And who knows if Antarctica will be warm again, and even if does, will we be alive to see it. तो यहाँ पर इस नोट के साथ इस चैप्टर को खत्म किया जाता है कि अगर एक दिन अंटार्कटिका वार्म हो भी गया तो क्या उस टाइम पर हम रहेंगे उसको विटनेस करने के लिए, है ना। इसका ऑब्वियसली जवाब नहीं रहेंगे क्योंकि चेंजेस बहुत लाखों सालों में होते हैं, 10-20 सालों में एकदम ड्रास्टिक चेंज आपको नहीं देखने को मिल जाएंगे कि अंटार्कटिका एकदम, है ना, माइनस पचास डिग्री से एकदम प्लस थर्टी डिग्री पे आ जाए। अब इस चैप्टर का प्लॉट देख लेते हैं क्योंकि यार एग्जाम में सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं, सीधे सीधे आंसर लिखने होते हैं आपको। तो ये बेसिकली एक ट्रेवलॉग है। ट्रेवलॉग मतलब जहाँ पर ट्रेवल जिसने भी किया है उसको डॉक्यूमेंट किया गया है। यहाँ पर जर्नी टू द अंटार्कटिका की एक्सपीरियंस को शेयर किया जाता है। जो राइटर है वो एक ग्रुप ऑफ यंग माइंड्स के साथ अंटार्कटिका पे जाती है, है ना। एक प्रोग्राम या एक्सपीडिशन रहता है जिसका नाम होता है student on the ice programme, और इस प्रोग्राम को डिजाइन किया था जियोफ ग्रीन नाम के एक व्यक्ति ने।
ये जो ट्रिप टू अंटार्कटिका है इसके अंदर बहुत लंबी जर्नी यहाँ पर रहती है ना, ऑलमोस्ट सौ घंटे की जर्नी, जिसके अंदर रेल, रोड, एयर, हर एक चीज़ का यहाँ पर इस्तेमाल इनको करना पड़ता है। जैसे ही राइटर पहुँचती है कहाँ पर, अंटार्कटिका पहुँचती है, तो उसके इमोशंस बिल्कुल अनकंट्रोलेबल हो जाते हैं। एंड वहाँ पर सबसे पहले तो जाकर उसको एक सेंस ऑफ रिलीफ मिलता है कि अरे भाई साहब बिड़ भाई पहुँच गए, है ना। लेकिन फिर जैसे ही वहाँ की वो ब्यूटी को देखती है तो she become spell bound कि यार कितना ब्यूटीफुल ये कॉन्टिनेंट है। Now in this travelogue writer mention करता है एक सुपर कॉन्टिनेंट गोंडवाना लैंड के बारे में। उम्मीद है आपको इमेज याद आ रही होगी। और 500 मिलियन ईयर्स अगो, है ना, इस तरह का कुछ एक बड़ा सा लैंडमास एग्जिस्ट करता था। उसके बाद धीरे धीरे वो डिवाइड हो गया, आज के प्रेजेंट मॉडर्न फॉर्म में आप जो सात कॉन्टिनेंट्स देखते हो उस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। राइटर के अनुसार यार अंटार्कटिका एक सबसे बेस्ट प्लेस है जहाँ पर आप फ्यूचर, पास्ट और प्रेजेंट तीनों के बारे में जान सकते हो। और यहाँ पर बताया गया है कि यार सबसे ज़्यादा ब्यूटीफुल बात यह है कि पूरे विश्व की जो नब्बे परसेंट आइस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। और एक और ख़ास बात अंटार्कटिका की ये है, है ना, जो शायद आपने बहुत पहले सुनी होगी, मैं रिकैप करवा देता हूँ कि यहाँ पर छः महीने दिन होता है, छः महीने रात होता है, है ना, होती है मतलब। तो छः महीने तक सूरज बिल्कुल आसमान में रहता है और छः महीने सूरज आता ही नहीं है। तो इस तरह का कंप्लीट सिस्टम चलता है अंटार्कटिका में, है ना। ये आपने पढ़ा होगा रोटेशन रिवॉल्यूशन वाले चैप्टर के अंदर, इक्विनॉक्स और वो वाला जो एक डायग्राम रहता है उसके अंदर आपको पता लगता है कि हाँ छः महीने नॉर्थ पोल में जब दिन रहता है तो उस टाइम पे छः महीने साउथ पोल में रात रहती है। तो अंटार्कटिका एक ऐसी प्लेस है जहाँ पर नेवर एंडिंग आपको डे देखने को मिल सकता है और नेवर एंडिंग नाइट भी देखने को मिल सकती है। सो, यहाँ पर अंटार्कटिका बिल्कुल बेस्ट प्लेस है ही, है ना। और स्टूडेंट ऑफ द आइस जो प्रोग्राम एक लाइफ चेंजिंग प्रोग्राम रह सकता है फ्यूचर पॉलिसी मेकर्स के लिए, जिसके अंदर बच्चों को यार जो आज की वर्ल्ड के अंदर जो क्लाइमेट चेंज, ग्लोबल वार्मिंग ये सब हो रहे हैं, इनके बारे में उनको जागृत किया जाएगा, उनको जो थ्रेट है वो दिखाया जाएगा, ताकि जब वो फ्यूचर में पॉलिसी बनाए तो भाई साहब फेवरेबल पॉलिसी बनाए और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ आगे बढ़ें। और यहाँ पर बिल्कुल यार इस प्रोग्राम के जरिए हम ये भी बताना चाहते हैं कि आज हमें स्टेप्स लेने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, और अगर हमने आज स्टेप्स नहीं लिए और इस ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज को बढ़ते रहने दिया गया तो भाई साहब इसके एक अर्थ शैटरिंग डिस्ट्रप्शंस आपको देखने को मिल सकते हैं। अर्थ शैटरिंग डिस्ट्रप्शन मतलब भाई साहब क्या होता है कि एकदम ह्यूमन प्रजाति के एग्जिस्टेंस तक पर भी यहाँ पर सवाल खड़ा हो सक-, हो सकता है। यानी जैसे आपने देखा होगा, सुना होगा मतलब कि डायनासोर्स एक समय पे एग्जिस्ट करते थे, लेकिन फिर जाने क्या हुआ, सारे डायनासोर्स गायब हो गए। तो इस प्रकार से हो सकता है क्या पता कुछ सौ साल बाद पूरी मानव प्रजाति गायब हो जाए।
थीम इसकी यही है कि अंटार्कटिका जो कि कोल्डेस्ट ड्राइस्ट कॉन्टिनेंट है वहाँ पर विजिट किया जाता है। देखो सीधे क्वेश्चन आ सकते हैं, इसलिए मैंने ये बातें एकदम फ्लो में आपको लिख रखी है, है ना, वरना इन चीज़ों को हमने एक बार देख लिया है अभी समरी में। ट्रेवलॉग है जिसके अंदर बताया गया है कि क्या डैमेज हो रहा है ह्यूमन के इम्पैक्ट का अर्थ पे। देखो भाई साहब जितना भी कांड किया जा रहा है ये ह्यूमंस के द्वारा ही किया जा रहा है, है ना, जितना भी destruction, exploitation of resources. Then student of ice जो प्रोग्राम है ये एक एजुकेशनल एक्सपीडिशन है हाई स्कूल स्टूडेंट्स के लिए, जो कि अंटार्कटिका के स्टूडेंट्स हैं, और यहाँ पर बताया जाता है ग्लोबल वार्मिंग के बारे में और कैसे ग्लोबल वार्मिंग एक अलार्म है, है ना, ह्यूमन एग्जिस्टेंस के लिए भी। सेटिंग एंड टाइटल पूछा जा सकता है कि क्या ये जो journey to the end of the earth है ये टाइटल क्या सही है, तो आप बताएंगे बिल्कुल भाई साहब ये सही टाइटल है, क्योंकि इसके चैप्टर के अंदर जो हमारी ऑथर है वो क्या करती है, बहुत सारे चेक पॉइंट्स, टाइम जोन्स, इन सबको पास करके और बिल्कुल साउथ पोल तक जाती है, जो कि एक तरह से दुनिया का अंत है, है ना। तो इसलिए यहाँ पर journey to the end of the earth title बहुत ही कमाल का। और एक छोटी सी समरी मैंने यहाँ पर लिख रखी है, तो आप इसको पढ़ लीजिएगा। जो बातें हमने आगे देखी है वही की वही यहाँ पर एक बार समराइज कर रखी है। देन इसके बाद कुछ क्वेश्चंस की क्या मोटिव था स्टूडेंट ऑन आइस प्रोग्राम का और कैसा एक्सपीरियंस था ऑथर का। तो देखो मोटिव तो यही था कि यंग पॉलिसी मेकर्स को अवेयर करवाना जो भी अभी पॉली क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ताकि जब आगे चलकर वो पॉलिसीज बनाएं तो वो इस कंसर्न का ध्यान रखें। एक्सपीरियंस कैसा था यार ऑथर का, तो बहुत ही कमाल का एक्सपीरियंस था and it was a unique and thrilling experience. और सबसे ज़्यादा मज़ा जब उसको आया जैसे ही वहाँ पर उन्होंने शिप से वो अंटार्कटिका पर उतरे, उन्होंने कदम रखा अंटार्कटिका की धरती पे, तो वहाँ पर क्या था, ओशन जमा हुआ था और ओशन के नीचे उसको अंडर वाटर लाइफ देखने को मिल रही थी। देन इसके बाद कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, जैसे राइटर की क्या फीलिंग थी अंटार्कटिका पर जाने पर, तो अपन ने देखा था कि देखो सबसे पहले तो उसको राहत की सांस हुई है ना, रिलीफ उसने लिया। देन उसके बाद she was also very amazed on seeing the vastness and immense white landscape of the continent. तो ये वाली बात आपको लिखनी रहेगी। क्या आपको लगता है क्या है सक्सेस का कारण student on the ice programme का? देखो सक्सेस का कारण यही है कि हम पॉलिसी मेकर्स, जो फ्यूचर वाले पॉलिसी मेकर्स हैं, जो छोटे बच्चे हैं, उनको हम जागरूक करने में कामयाब रहे क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग का जो भी एक अलार्मिंग थ्रेट है। तो यही इस प्रोग्राम की सक्सेस भी है। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए, आप इसको आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर। Why is Antarctica the place to go if you want to study the past, present and future? तो इसको हमने डिस्कस किया है, इसका सोल्यूशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। लॉन्ग आंसर प्रश्न अगर हम देखें पांच मार्क्स में आता है कि यार जो student on the ice programme है ये एक अटेम्प्ट है to equip the future generation to save the earth. कैसे? तो ये यहाँ पर आपको पूरी वो कहानी बतानी पड़ेगी कि स्टूडेंट ऑफ आइस प्रोग्राम को डिज़ाइन किया गया है जियोफ ग्रीन के द्वारा, जिसके अंदर हाई स्कूल के स्टूडेंट्स को लाया जाता है, क्योंकि वो भाई सब आगे चलकर फ्यूचर पॉलिसी मेकर्स बनने वाले हैं। तो हम उनको जितने भी हैजार्ड्स हैं, है ना, जितने भी हार्मफुल इफेक्ट्स हैं ग्लोबल वार्मिंग के, क्लाइमेट चेंज के, उनके बारे में उनको अवगत करवाना चाहते हैं।
साथ ही यार अंटार्कटिका पे इसको इनका इसलिए ले जाया गया है क्योंकि वहाँ पर कोई बायोडाइवर्सिटी नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा है ना वहाँ पर विविधता नहीं है चीज़ों की, तो वहाँ पर आप सीधा इम्पैक्ट देख सकते हो इन सारी चीज़ों का, तो इसलिए वहाँ पर ले जाया गया है इनको। और बेसिकली इस प्रोग्राम के ज़रिए हम कॉन्टिनेंट के, हम पूरे पृथ्वी के पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर को भी यहाँ पर तलाश सकते हैं। कुछ एमसीक्यूज के ऑथर कौन इस लेसन के, तो Tishani Doshi is the author. Then ये लेसन किस चीज़ के अराउंड रिवॉल्व करता है? वर्ल्ड के सबसे प्रिजर्व प्लेस अंटार्कटिका के अराउंड। क्या पर्पस है इस जर्नी का? तो पर्पस है कि यार हम यंग माइंड्स को सेंसिटाइज करें towards the climate change, option D. How will the geographical phenomena help us to know the history of the mankind? तो ज्योग्राफिकल फिनोमेना से हिस्ट्री ऑफ द मैनकाइंड कैसे पता लगेगी? बिकॉज यार देखो ज्योग्राफी में कंसेप्ट रहता है एज का, pre Cambrian age, post Cambrian age, है ना। तो इस तरह की उन एजेस से हम existence of the human being को पता लगा सकते हैं कि यार मानव प्रजाति आखिर कब से यहाँ पर आई है और कब से ये दोहन स्टार्ट हुआ है, है ना। मतलब दोहन मतलब exploitation of the resources. Why is a visit to Antarctica important to understand the effect of global warming? क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज यार अंटार्कटिका एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप क्विकली मेल्टिंग ग्लेशियर्स को और कोलैप्सिंग आइस शेल्स को देख सकते हो, है ना, बिल्कुल अपनी आंखों के सामने। और इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि यार कैसे ये जो ग्लोबल वार्मिंग है बहुत ही घातक है, क्योंकि जैसे ही ये आइस शीट्स मेल्ट होती है तो पानी का लेवल राइज होता है, लेवल राइज होता है तो उससे क्या होगा कि आसपास के जितने भी मतलब बीच वाले इलाके में जो भी शहर हैं वो डूबने के कगार पे आ जाएंगे। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इस वाले पीडी मतलब चैप्टर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है जहाँ पर आपको क्वेश्चन बैंक मिलेगा जिसके अंदर और कुछ क्वेश्चंस रहेंगे, उनको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, एमसीक्यूज भी वहाँ पर आपको मिल जाएंगे।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम vistas के चैप्टर The Enemy को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत ही कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं जिनकी एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा है।
तो आगे बढ़ाते हैं अपने मिशन 100 को, लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम बढ़ रहे हैं। चैप्टर 4 The Enemy को हमें यहाँ पर कवर करना है। तो एक बार हम अगर लेटेस्ट सिलेबस को देखें तो यार ऑलरेडी हम चैप्टर 1 2 3 को कवर कर चुके हैं और आज हम The Enemy जो कि लिखा गया है पर्ल एस बक के द्वारा उसको देखने वाले हैं। तो ये रही हमारी मोहतरमा जिन्होंने इस चैप्टर को लिखा है और इस स्टोरी को सेट किया है ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर सेकेंड, है ना। वर्ल्ड वॉर सेकेंड का ड्यूरेशन था 1939 से लेकर 1945 और 1945 में बस जब जापान के ऊपर दो बम धमाके हुए थे उसके बाद हिरोशिमा और नागासाकी वाले धमाकों की बात की जा रही है, उसके बाद वर्ल्ड वॉर सेकेंड का अंत होता है, यूनाइटेड नेशंस की स्थापना होती है और उसके बाद से फिर आज तक कोई भी वर्ल्ड वॉर नहीं हुआ है, है ना। अभी रशिया यूक्रेन युद्ध चल रहा है लेकिन वो भी वर्ल्ड वॉर में कन्वर्ट होने के चांसेस न के बराबर है। सो वर्ल्ड वॉर सेकंड की ये बात की जा रही है जब जापान और अमेरिका दोनों वॉर में थे, है ना, दोनों एक दूसरे के अपोजिट थे और इस टाइम पे एक जापानीज डॉक्टर को एक अमेरिकन प्रिजनर ऑफ वॉर देखने को मिलता है अपने डोर स्टेप पे।
वो धर्म संकट में पड़ जाता है भाई साहब कि उस सोल्जर को बचाया जाए या फिर उसको आर्मी को सबमिट कर दिया जाए, है ना। अगर वो आर्मी को सबमिट करता है तो अपनी देशभक्ति को वो दर्शाता है, और अगर वो सोल्जर को ट्रीट करता है जो कि उसके आंखों के सामने मर रहा है तो अपनी डॉक्टर की जो उसने ट्रेनिंग ली है, जो उसकी एक प्रोफेशनल एथिक्स है, उसको वहाँ पर वो सामने लाता है। तो देखेंगे भाई साहब क्या करते हैं अपने डॉक्टर साहब इस कहानी के अंदर। उसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट शब्द मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि एग्जाम में जब सब्जेक्टिव आप आंसर लिखेंगे तो इन कीवर्ड्स को अगर आप डालते तो भाई साहब दे धनाधन दे, जो मार्क्स की बारिश है वहाँ पर हो जाएगी। तो पहला शब्द है यॉन्डर। और यॉन्डर का मतलब होता है कि किसी डिस्टेंस पे पॉइंट करना। हाउरी और किमोनो, ये देखो यहाँ पर आपको जो इमेज दिख रही है ना, इसमें जो पूरी गाउन है इसको तो अपन क्या बोलते हैं, इसको तो अपन बोलते हैं किमोनो। और इसके ऊपर ही जो लाल कलर का पट्टा लगा हुआ है, इस बेल्ट को बोला जाता है हाउरी। देन हीडलेसली का मतलब होता है एकदम केयरलेसली कोई काम करना। स्टैगर्ड मतलब बिल्कुल एक बेवड़े की तरह चलना, है ना, जो दारू पी के चलता है ना, स्टैगर्ड वे में चलना। लीन मतलब झुका, झुकना, है ना। देन स्पाइक मतलब होता है शार्प पॉइंट्स, जैसे आपने देखा होगा जो क्रिकेटर्स होते हैं, फुटबॉलर्स होते हैं, वो स्पाइक्स पहन के खेलते हैं ग्राउंड में, है ना, स्पाइक्स जूते पहन के खेलते हैं इस तरह के, ताकि उनको एक प्रॉपर ग्रिप मिल सके। देन टेंडेड, टेंडेड का मतलब होता है किसी की केयर करना। सोलेम मतलब होता है एकदम सीरियस और कंसर्न्ड। देन बीच कॉम्बर मतलब एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि क्या करता है, बीच पर जाता है और वहां से आर्टिकल्स को कलेक्ट करता है। जैसे आपने देखा होगा बीच किनारे बहुत से लोग शंख को उठाते हैं ना, उनके पास एक झोला रहता है और उस झोले में वो शंख मोती जो भी उनको बीच से मिल जाए उनको लेते हैं और बाहर जाके बेच देते हैं, तो उनको बोलते हैं बीच कॉम्बर्स। स्टैंच का मतलब होता है कि किसी चीज़ को रोकना। सी मॉस मतलब होता है काइंड ऑफ सी वीड, जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो, है ना, बारिश के दिनों में वो जो ग्रीन ग्रीन कलर की काई जम जाती है उसको भी सी मॉस बोलते हैं। स्ट्रूड, स्ट्रूड का मतलब होता है स्कैटर्ड अनटाइडली, है ना, तो कोई भी चीज़ स्कैटर हो जाना, जैसे जब सुबह सुबह उठते हैं तो बाल पूरे जगह पूरे फेस पर स्कैटर्ड रहते हैं। मोन, मोन का मतलब होता है लो पेन, है ना, मतलब लो क्राई करना किसी भी दुख में, तो पेन में बिल्कुल धीरे धीरे रोना। अब चलते हैं अपन आगे कंप्लीट चैप्टर की समरी को देखते हैं। सो एनिमी जो है, ये जो स्टोरी लिखी गई है पर्ल एस बक के द्वारा लिखी गई है और इसमें स्टार्टिंग होती है इस स्टोरी की एक जापानीज सर्जन से जिसका नाम है doctor Sadao. And he went to study in America, है ना। वहाँ पर उसको एक गर्ल उसकी से उससे मुलाकात होती है और जैसे उसकी मुलाकात होती है उस लड़की हाना से, तो भाई साहब पहली नज़र में प्यार हो जाता है, गाने बजने लगते हैं रोमांटिक बीच में, है ना, पीछे से हर जगह से। Now he marries that girl and brings her home back to Japan and वहाँ पर आके वो सेटल हो जाता है, ठीक है। तो ये कहानी है, आ, मतलब एक बैकग्राउंड बताया गया कि डॉक्टर सदाव हैं, उनको एक लड़की से प्यार होता है जिसका नाम हना था और हना से प्यार होता है। इसमें एक कहानी ये भी है कि भाई साहब जब वो अमेरिका में मतलब पढ़ रहा होता है, जैसे उसको प्यार हो जाता है तो पहले वो ये कंफर्म करता है कि भाई साहब हना जापानीज़ तो है ना, और अगर जापानीज़ है तो ही मैं शादी करूँगा, क्योंकि जो उसके पापा थे यार बहुत ज़्यादा ट्रेडिशनल थे और वो अपने पिताजी को अपसेट नहीं करना चाहता था, तो इसलिए वो फिर पहले कंफर्म करता है कि हाँ कुड़ी जो है वो जापानीज़ तो है ना, <laughs> और इसी के बाद उस उस कुड़ी से वो शादी करता है। Now this was the time of world war second का ये टाइम था, जैसे हमने देखा ही था, आप सारे डॉक्टर्स को नेशनल ड्यूटी पे बुला लिया जाता है।
क्योंकि देखो वॉर में जब गोली बंदूक चलती है, लाठी डंडे चलते हैं, तो बहुत से सैनिक घायल हो जाते हैं और उन घायल सैनिक को हाथों हाथ इलाज की ज़रूरत होती है। तो कंट्री के जो बेस्ट डॉक्टर्स होते हैं उनको बॉर्डर पे पहुंचा दिया जाता है। तो सारे डॉक्टर्स को पहुंचाया जा रहा था एक एक करके, लेकिन डॉक्टर सदाओ को नहीं पहुंचाया जाता है। अब ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि भाई जो जनरल था, जो आर्मी का जनरल था जापानीज, वो बहुत ही बूढ़ा था और ऑलमोस्ट मान के चलो भाई अपनी मौत की शैया पे वो लेटा हुआ था। अब उसको इलाज की ज़रूरत थी किससे? डॉक्टर सदाओ से। तो उसका ट्रीटमेंट उसका चल रहा था, one of the best doctor था वो पूरे जापान में। तो यहाँ पर उसको रोक लिया जाता है कि बेड़ू तू रुक जा और बाकी सारे डॉक्टर्स आप लोग जाओ। हाउएवर एक रात को क्या होता है, एक इंसिडेंस जो कि भाई साहब सभी की लाइफ चेंज कर देता है। He encouraged, he encounters an uh, American Navy man who is injured by a gunshot. तो देखो शाम का समय था, डॉक्टर सदाओ और उसकी वाइफ वरांदा में मतलब वो वॉकिंग कर रहे थे ना, खाना वाना खा के मस्त टहल रहे थे। उनका घर बिल्कुल बीच फेसिंग था, तो देखते दूर कहीं कोई एक आदमी आ रहा होता है उनकी तरफ। तो वो थोड़ा पास जाके जब देखते हैं तो देखते हैं कि भाई ये तो एक अमेरिकन नेवी का सोल्जर है और ये प्रिजनर ऑफ वॉर है, है ना, इसको पकड़ लिया होगा जापानीज लोगों ने, लेकिन ये वहाँ से कैसे न कैसे छूट के आ गया। छूटते वक्त इसके गोली लग गई है, तो इसलिए ये बिल्कुल अब मरने की कगार पे। Although Sadao was in no mind to help, है ना, पहले वो एनिमी को देखता है तो पहला ख्याल देखो सबके मन में यही आएगा कि फालतू ही क्यों रिस्क लेना, इसको ठीक करूंगा, है ना, आर्मी ने पकड़ लिया तो मेरे को निपटाएंगे, इससे बढ़िया मैं दूंगा इनको, सबमिट कर दूंगा और ये ना मेरे को मेडल अलग मिलेगा, वीरता पुरस्कार। तो पहला तो उसके मन में यही ख्याल आता है कि भाई इसकी मदद नहीं करनी है और आ, आ, इसको मैं आर्मी को सबमिट कर देता हूँ। लेकिन जब वो थोड़ा सा और देखता है कि नहीं यार, बीइंग अ डॉक्टर ये मेरा फ़र्ज़ है, है ना, उसके अंदर की मानवता जागती है और वो उसको मेडिकल असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए तैयार हो जाता है। तो वो अपने घर में यहाँ पर उसको रखता है, है ना, क्योंकि और तो कहीं ले जा नहीं सकता, बाहर ले जाते ही पूरा राज खुल जाएगा कि इसने एनिमी को अपने यहाँ शेल्टर दे रखी है। However he was he has opened the doors to danger. देखो उसको इतना पता था कि भाई मैंने बिल्कुल शेर के मुंह में हाथ रख दिया है, अब कभी भी शेर की जब मर्जी पड़ेगी वो मेरे को काट लेगा। लेकिन अब ठीक है, प्रोफेशनल एथिक्स और ऊपर थी और उसने अपने डॉक्टर होने का फ़र्ज़ निभाया। जैसे ही वहाँ पर उसको घर में लाया जाता है तो सारे सर्वेंट्स को पता लग जाता है कि अरे भाई साहब ये तो एनिमी को शेल्टर दे रहे हैं, bye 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 bye, है ना, हमें नहीं करना आपके यहाँ पर काम। तो जितने भी उनके सर्वेंट्स थे, यूमी वगैरह जो भी थे, सब वहाँ से काम छोड़कर चले जाते हैं। बाकी सर्वेंट्स ने एक काम सही किया था कि उन्होंने बाहर जाकर इसका प्रचार नहीं किया, सबको ढिंडोरा नहीं पीट दिया, सुनो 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 मालिक ने ये कर रखा है ना, मालिक के प्रति वफादार रहे, भले काम छोड़ दिया लेकिन वफादार जरूर रहे। Now as the days kept passing, जो सोल्जर था, है ना, वो जो प्रिजनर ऑफ वॉर था, उसकी जो हेल्थ है वो वापस से आना स्टार्ट हो गई, वापस से he was beginning to gain his health back. And now that soldier को अब कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी डॉक्टर की, तो फिर अब जनरल को बता दिया जाता है कि देखो जनरल भाई साहब ऐसा ऐसा है और ये पूरी स्टोरी है। तो पूरा पूरी कहानी जनरल को बता दी जाती है। जनरल को हालांकि पहले से ही पता होता है ना, जनरल भाई साहब आर्मी का जनरल है वो, तो उसको पहले से ही पता होता है क्या क्या सीन है।
वो डिसाइड करता है कि चल ठीक है भाई, अब तू मेरी ज़रूरत मैं तेरी ज़रूरत, तो ऐसा करते हैं कि मैं प्राइवेट एसेसेंस भेज देता हूँ। एसेसेंस मतलब क्या होता है, वो सुपारी लेने वाले गुंडे, है ना, तो उनको मैं भेज दूंगा और वो उसकी सुपारी उनको दे दूंगा, तो वो जाके तुम्हारे घर पे आएंगे, उसको निपटा कर बॉडी को रफा दफा कर देंगे, तू बस सोया रहना। तो ठीक है, डील हो जाती है कि चलो ठीक है, मैं मतलब डॉक्टर का तो एक तरह से यही था कि इसको सही करके और वापस आर्मी को दे देंगे। जनरल को बताया, जनरल ने बोल दिया ठीक है भाई साहब, अगर हमने पूरा है ना नेशनल मिशन बना दिया कि उसको जाके कैप्चर करना है, तो कार्रवाई डॉक्टर सदाओ पे भी होती कि आपने एनिमी को इतने दिन अपने घर पे कैसे रखा, तो चुपचाप जाके निपटा देंगे, किसी को पता नहीं लगेगा। <clears throat> अब भाई साहब रात का प्लान बना कि रात को वो आएंगे, उसको निपटाएंगे। अब कोई घर में आपके पड़ा हुआ हो, है ना, उसको निपटाने की प्लानिंग हो, तो कैसे आपको नींद आ जाएगी। तो डॉक्टर सदाओ भी भाई सोचता रहा, वेट करता रहा कि कब आएंगे निपटाएंगे, लेकिन भाई साहब वो आए नहीं बहुत टाइम तक। तो इस दौरान उसके अंदर की मानवता जाग गई, है ना, वापस से सेकंड टाइम मानवता पार्ट टू। अब सेकंड बार जैसी मानवता जागी तो फिर उसने रियलाइज़ किया कि भाई साहब ये भी तो एक इंसान ही है at the end of the day, और सिंस अब ये भी एक इंसान ही है तो यार यूनिवर्सल ब्रदरहुड का जो उसके अंदर एक कंसेप्ट था कि नहीं पूरा विश्व एक संसार है, पूरी विश्व एक फैमिली है, है ना, पूरा संसार एक फैमिली है, वन अर्थ, जैसे अपने भारत के अंदर चलता है वसुधैव कुटुंबकम, है ना, तो उसी तरह से कि भाई पूरा ये जो संसार है मेरा परिवार है और मैं कैसे अपने परिवार के एक व्यक्ति को मरने के लिए छोड़ दूँ। तो वो प्लान बनाता है कि चल नौ दो ग्यारह हो जा भाई यहाँ से। उसको वो अपनी बोट देता है, एक फ्लैश लाइट देता है, कुछ खाने पीने का सामान देता है, उससे बोल देता है कि भाई ये फ्लैश लाइट तो जला देना अगर कहीं पर भी देखो डेंजर हो जाए, मेरे एंड से अगर कोई मैं मदद कर पाऊंगा तो कर दूंगा। फ्लैश लाइट नहीं जलती है, इसका मतलब है कि वो सक्सेसफुली वहाँ से चला जाता है और इस तरह से इस चैप्टर का अंत हो जाता है। ठीक है, तो फाइनली कंक्लूजन में यही होता है कि अमेरिकन सोल्जर था, उसको वहाँ से भगाने में मदद की जाती है। यहाँ पर से यही होता है कि यार डॉक्टर सदाओ सारी प्रिजुडिस, जितने भी भेदभाव हैं उनसे ऊपर उठता है और एक मानवता के एंगल को वो यहाँ पर लाता है। अब आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि यार क्या कंक्लूजन है भाई साहब, क्या है मैसेज? तो मैसेज यही है कि भाई लव एंड कंपेशन से आप किसी भी ह्यूमन बीइंग को चेंज कर सकते हो, और अगर एक व्यक्ति के अंदर लव एंड कंपेशन है, कंपेशन मतलब दया है, तो फिर क्या होगा, वो सभी प्रेजुडिस, जितने भी भेदभाव हैं, जितने भी बायसेस हैं, उन सभी से ऊपर उठ पाएगा और वो एक मानव के बॉन्ड को महसूस कर पाएगा, है ना, कि regardless of the the colour, है ना, कास्ट, क्रीड एक्सेट्रा, आप ये एहसास आपके मन में आ जाएगा कि यार at the end of the day ये भी तो मानव ही है। अब कैरेक्टर स्केच मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि सीधा सीधा एग्जाम में प्रश्न आता है डॉक्टर सदाओ का कैरेक्टर स्केच, जनरल का कैरेक्टर स्केच। तो डॉक्टर सदाओ क्या था देख लेते हैं यहाँ पर। एनिमी जिसको लिखा गया है पर्ल एस बक के द्वारा, इसके अंदर एक काइंड कंसिडरेट जापानीज डॉक्टर की बात की जाती है जिसका पूरा नाम है सदाओ हुकी, और वो अपने प्रोफेशन से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। परफेक्ट रोल मॉडल यार सभी डॉक्टर्स के लिए, क्योंकि कैसे उसने अपने प्रोफेशनल एथिक्स को फॉलो किया, ये एक बिल्कुल सबके सीखने लायक चीज़ है।
वो एक ट्रेडिशनल फादर थे and had taken a care of bringing and instilled in his mind. तो वो जो है ना उसके एक वैल्यूज़ थी उसके पापा से उसको मिली थी, जो कि एकदम ट्रेडिशनल और सबका भला करने वाले व्यक्ति थे। अमेरिका में उसको भेज दिया जाता है भाई साहब बाईस साल की उम्र में मेडिसिन की पढ़ाई करने। वहाँ पर वो आठ साल तक स्ट्रिक्टली बहुत ही अच्छे से सेल्फ डिसिप्लिन को मेंटेन करते हुए पढ़ाई करता है, है ना। हालांकि एक डिस्ट्रक्शन होता है हना का, है ना, हना जिससे उसको प्यार हो जाता है, वो एक जापानीज़ लड़की होती है, वो कंफर्म करता है जापानीज़ है, फिर उनकी मस्त शादी हो जाती है और दो बच्चे हो जाते हैं आज की तारीख में। देन इसकी पर्सनालिटी की अगर हम बेस्ट ट्रेट देखें तो वो तब निकल के आती है जब वो उसकी एंटायर फैमिली डेंजर में आ जाती है, है ना, लेकिन फिर भी वो एनिमी को बचाता है। देन यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि यार ये एक ऐसा व्यक्ति जो कि क्लियर कॉन्साइंस है, है ना, कॉन्साइंस मतलब अंतर आत्मा की आवाज़ को सुनने वाला। तो भाई साहब ये एक ऐसा व्यक्ति है जो कि बिल्कुल क्लियर है कि हाँ मुझे क्या करना है, और एक अच्छा ह्यूमन बीइंग तो है ही, अच्छा स्किल डॉक्टर है। जनरल टाकिमा जो थे उनको बिल्कुल भरोसा था इसकी क्वालिटीज़ पे और इसीलिए वो इसको क्या करते हैं, रोक के रखते हैं और बाकी सारे डॉक्टर्स को सीमा पे भेज देते हैं। अब जनरल टाकिमा की अगर हम बात करें तो भाई साहब ये तो बहुत ही क्रूअल और सेल्फिश आदमी था। क्रूअल्टी की बात इस तरह से हमें पता लगती है कि भाई ये अपनी पत्नी तक पे अत्याचार करता था, तो भाई आप सोच के चलो कि औरों का ही क्या करता होगा। बहुत सेल्फिश था, है ना। सेल्फिश वाला फैक्टर में तब पता लगता है कि ये डॉक्टर सदाओ को अपने पास रोक लेता है जो कि जापान का बेस्ट डॉक्टर है, और क्या पता वो हज़ारों जान बचा लेता अगर वो बॉर्डर पर जाता, लेकिन उसको अपने लिए रोक लेता है और ये उसके सेल्फिशनेस को दर्शाता है। ये एक फॉरगेटफुल भी व्यक्ति है क्योंकि इसने प्रॉमिस किया था मैं असिस्टेंस को भेज दूंगा, लेकिन भेजना ही भूल गया भाई साहब, है ना। भेजना भूल गया तो ठीक है भाई साहब, उसके अंदर मानवता जाग गई, इतने में मानवता पार्ट टू हो गया और वहाँ से उसने एनिमी को नौ दो ग्यारह करवा दिया। और आ, कुछ एमसीक्यूज को सॉल्व कर लेते हैं। तो प्रश्न है हमारे पास कि who is the author of the lesson enemy, तो पर्ल एस बक ने इसको लिखा है, option A. Why did doctor Sadao treat the soldier when he was from the enemy's nationality? Because यार वो एक डॉक्टर था और ये उसके अगेंस्ट प्रोफेशनल एथिक्स होता अगर वो ट्रीट नहीं करता तो, और एज ए डॉक्टर वो किसी को मरने नहीं देना चाहता था। तो all of these is the right answer over here. Doctor Sadao कौन थे भाई साहब? जापानीज डॉक्टर थे, option number C. Then next है हाना कैसे हेल्प करती है डॉक्टर सदाओ की, तो वो एक नर्स की तरह काम करती है, है ना, सो ऑप्शन नंबर डी। देन उसके बाद why did general not pass orders to arrest doctor Sadao for giving space to white man? तो देखो जनरल को पता लग गया था कि इसने एनिमी को अपने ऊपर शेल्टर कर रखा है, लेकिन जनरल सिर्फ इसीलिए मना नहीं करता, इसलिए असिस्टेंस से किसी चीज़ को नहीं भेजता है, बिकॉज उसको पता है कि भाई मेरी हेल्थ जो है वो अच्छी नहीं है और मुझे उस डॉक्टर की सर्विसेज के रिक्वायरमेंट है। गलती से वो डॉक्टर फंस गया तो भाई साहब काम निपट जाएगा, वो जनरली निपट जाएगा। अब सैंपल पेपर के प्रश्नों को देख लेते हैं। तो यार यहाँ पर एक बहुत ही कमाल का प्रश्न पूछा गया है कि जो सदाओ का एक्सेप्टेंस था of the general's plan to assassinate Tom was counter productive to him having him put on the path of recovery, substantiate with reason. देखो यहाँ पर यही बोला गया है कुल मिला के कि डॉक्टर सदाओ ने एक्सेप्ट कर लिया जनरल का प्लान कि आप आ, अपने प्राइवेट असिस्टेंट्स को भेज देना और उसको मरवा देना, जबकि यार ये तो एक काउंटर प्लान था, मतलब एक तरह से उसने उस एनिमी की जान बचाई है ना, उसको सुरक्षित रखा, और अब एट द सेकेंड टाइम वो क्या कर रहा है, उसको मरवाने की बात कर रहा है। तो आपको बताना है कि क्या वो कारण रहे होंगे जिससे उसको ये काउंटर प्रोडक्टिव काम करना पड़ रहा है। तो देखो एज ए डॉक्टर उसने बिल्कुल अपनी सेंस ऑफ ड्यूटी निभाई, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यार एज अ ह्यूमन बीइंग या एज अ जापानीज नेशनल उसको उस प्लान को एक्सेप्ट करना पड़ा, है ना, और लॉयल्टी टुवर्ड्स द कंट्री थी। और तीसरा आप इसमें पॉइंट लिख सकते हो कि अपनी फैमिली को बचाने के लिए, है ना, क्योंकि अगर वो जनरल से मना कर देता नहीं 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 इसको भगा दूंगा मैं, तो फिर जनरल क्या करता, फिर वो टफ एक्शन ले सकता था, लेकिन फैमिली को सेव करना था, एज अ डॉक्टर उसने ड्यूटी निभाई दी थी और as a citizen of a country वो उसने ड्यूटी निभाई, ठीक है। फिर लास्ट में आप लिख सकते हो कि ऑल्दो उसने असिस्टेंस भेजे ही नहीं, तो उसने अपनी बीइंग अ ह्यूमन बीइंग वाली क्वालिटी को भी उसने प्रैक्टिस कर लिया। पी वाई क्यू यहाँ पर था, in what condition was American soul sailor when doctor Sadao found him. तो आपको कंडीशन बतानी है कि बैडली वो वाउंडेड था, अनकॉन्शियस था, है ना, और गन वाउंड उसका ओपन हो चुका था। तो ये सारी बातें आपको वहाँ पर बतानी रहेगी। Why did doctor Sadao treat American soldier even though it was an unpatriotic act? तो भाई साहब देशद्रोह था ये तो, लेकिन क्यों वो करता है? तो इसमें बिल्कुल वही पॉइंट लिखना जो अपन ने कंक्लूजन में पढ़ा था कि वो राइज करता है वो all the prejudices of the race and etcetera and basic human goodness उसके अंदर जागृत होती है, तो वो उसको ट्रीट करता है। क्या फोर्स करता है डॉक्टर सदाओ को to be impatient and irritated with his patients? तो देखो यार, जो पेशेंट था, जो अपना एनिमी था, वो बहुत ज़्यादा बैडली वाउंडेड था और उसको डॉक्टर सदाओ की सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी, तो डॉक्टर सदाओ उसको छोड़ के और कहीं नहीं जा सकते थे, है ना, और इसलिए जितने भी और पेशेंट्स होते हैं उससे वो थोड़ा इरिटेटेड हो जाते हैं, क्योंकि ये डॉक्टर्स के पेशेंट का टेस्ट हो गया था, है ना, पेशेंट्स का टेस्ट। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आपके लिए आंसर कीजिएगा कि डॉक्टर सदाओ को क्यों बैटल फील्ड में नहीं भेजा गया, तो डिस्क्रिप्शन में आ, आप मतलब इसको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। ये इसका आंसर यहाँ पर दे भी रखा है मैंने। एक लॉन्ग आंसर क्वेश्चन की कैरेक्टर स्केच आपको बताना है जनरल का, उम्मीद है आप आराम से बता दोगे। मैंने पूरा इसको यहाँ पर आंसर आपको है ना उस स्लाइड में बता दिया था कि क्या क्या उसका कैरेक्टर स्केच है, तो सारी बातें आपको बतानी है। एक और प्रश्न है कि how did doctor Sadao rise above the narrow prejudice of the race and the country to help a man being in need. तो ये भी हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ही लिया है, यानी कि क्यों वो नैरो प्रेजुडिस के ऊपर जाता है, बिकॉज उसकी प्रायोरिटी थी to save a dying man, despite भले वहाँ पर वॉर चल रहा था, और वो उसकी ड्यूटी को निभाता है। And he rise over all the prejudice and race, और हेल्प करता है उस यंग सोल्जर को फिर बाद में एस्केप करने में भी, क्योंकि वो मानता है the world is a family, है ना, and he is at the end of the day वो जो सोल्जर है वो भी ह्यूमन बीइंग है। तो इन सारी बातों को आपको लिखना है। एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आपके लिए कि जनरल क्यों स्पेयर करता है अमेरिकन सोल्जर को, ठीक है, तो ये आसान है, बता ही सकते हो कि सेल्फ इंटरेस्ट के कारण डॉक्टर की उसको ज़रूरत थी तो इसलिए उसको भी स्पेयर कर देता है वो।
Why did Doctor Sadao treat the American soldier even though it was unpatriotic? ठीक है, ये वही क्वेश्चन है, इसको आप आंसर करने की कोशिश करना। इस वीडियो के आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा नोट्स का, उसमें जाकर आप क्वेश्चन बैंक को डाउनलोड कर सकते हो, है ना। इस वाले लेक्चर में और भी बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो आपको इस पीडीएफ में देखने को मिल जाएंगे।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको vistas के chapter on the face of it के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल धमाल क्वेश्चंस को यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है।
तो आइए अब हम आगे बढ़ाते हैं अपने मिशन हंड्रेड को और लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। आज हम कवर करने वाले हैं On the face of It नामक चैप्टर को। बहुत ही कमाल का ये वाला चैप्टर है और अगर हम एक बार लेटेस्ट सिलेबस को देखें तो यहाँ पर चैप्टर नंबर सिक्स आपकी vistas की किताब में आपको ये देखने को मिलेगा, जिसको लिखा गया है सुजैन हिल के द्वारा। तो इन सारी बातों को हम आज के इस चैप्टर के अंदर कवर करेंगे। सुजैन हिल के बारे में अगर हम एक ब्रीफ सा डिस्क्रिप्शन देखें तो ये एक ऑथर हैं जिनका जन्म यूनाइटेड किंगडम के अंदर हुआ था। बहुत ही फेमस फेमस इन्होंने नॉवेल्स और किताबें लिखी है। इनको एक बहुत ही फेमस अवार्ड से भी नवाजा गया है, मतलब एक बहुत ही मतलब रिनॉन्ड ये राइटर है। यहाँ पर ये जो चैप्टर है On the face of It, इसके अंदर इन्होंने पोर्ट्रे किया है कि कैसे यार जब लोनलीनेस और आइसोलेशन किसी भी व्यक्ति को घेर लेती है तो उसको कितना ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। तो यहाँ पर इसी बात को इस कंप्लीट चैप्टर के अंदर दर्शाया गया है। आप कैसे याद रख सकते हैं इस चैप्टर के ऑथर को, तो आप अगर इनके फेस को देखेंगे तो आपको सूजा हुआ दिखेगा, स्वेलन फेस दिखेगा, है ना। तो on the face of it पर क्या है, तो फेस ऑफ इट पर सूजन है, है ना। इस तरह से मैंने इसको याद रखा था, आप भी इस तरह से याद रख सकते हैं। तो सुजैन हिल, इन्होंने फिक्शन और नॉन फिक्शन दोनों ही काम किए। फिक्शन मतलब जो मनगढ़ंत हो और नॉन फिक्शन मतलब जो रियल हो। एंड अवार्ड्स के बारे में हमने इनका देख ही लिया है। कुछ इंपॉर्टेंट शब्द देख लेते हैं जिसको आप अपनी परीक्षा में डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं। ओकेजनल मतलब होता है समटाइम्स। रसलिंग, रसलिंग का मतलब होता है लो साउंड, है ना, धीरे धीरे बात करना या चलना। टेंटेटिवली मतलब होता है बिना किसी कॉन्फिडेंस के। स्टार्टल्ड का मतलब होता है एकदम सडनली शॉक लग जाना। देन इसके बाद अगला है स्टडी मतलब स्टेबल। क्रीक, जब वुड में से आवाज़ आती है, है ना, क्रैक होने की, तो उसको अपन बोलते हैं क्रीक। देन स्विश, स्विश मतलब होता है हिसिंग साउंड, जैसे सांप जो रहता है वो हिसिंग साउंड निकालता है। पेंटिंग मतलब क्विकली ब्रेथ करना, जैसे जब आप कहीं से दौड़ के आते हो तो एकदम आपकी सांस भर आती है। देन ट्रेसपासिंग मतलब बिना परमिशन के किसी भी प्रेमाइसिस के अंदर एंटर कर जाना। विस्पर मतलब धीरे बोलना। पिक्यूलर, पिक्यूलर मतलब बहुत ज़्यादा अनयूजुअल या स्ट्रेंज व्यक्ति। हाइव जहाँ पर बीज रहती है, है ना, मधुमक्खी जहाँ पर रहती है। वीड, वीड मतलब होता है अनवांटेड प्लांट्स। तो जब खेती की जाती है किसान के द्वारा तो बहुत सारे प्लांट्स ऐसे होते हैं जो अपने आप उग जाते हैं, जो कि उस खेत के रिसोर्सेज को ड्रेन करते हैं।
तो इसलिए इनको अनवांटेड प्लांट्स कहा जाता है। स्क्रम्प मतलब किसी चीज़ को गार्डन से स्टील करना, प्रिटेंड करना मतलब बिहेव करना जैसे कोई भी चीज़ सही हो जबकि वो सही नहीं है। अंडरनीथ मतलब डायरेक्टली बिलो, किसी के सीधा नीचे। अब देख लेते हैं इस चैप्टर की समरी। तो ये जो स्टोरी है स्टार्ट होती है एक टीनेज बॉय से जिसका नाम है डेरी या फिर डेरेक भी आप बोल सकते हो, जो कि गार्डन में एंटर करता है। एक एक्सीडेंट के कारण उसका हाफ साइड ऑफ जो फेस था वो बर्न हो गया था और बेसिकली इस पर क्या हुआ था, एक एसिड गिर गया था। तो उसको बहुत ज़्यादा डर लगता है लोगों को फेस करने में और इसीलिए वो लोगों से छुपना चाहता है। ये जो कंप्लीट प्ले है ये तीन सीन में डिपिक्ट किया गया है। पहला सीन है मिस्टर लैम का गार्डन, सेकंड सीन है डेरी का घर और तीसरा सीन वापस आ जाएगा मिस्टर लैम का गार्डन। तो यहाँ पर क्या है, अब सीन वन की बात हो रही है। जो अपना डेरी है, जो छोटा बच्चा है, वो बहुत ज़्यादा डरता है लोगों से, उनको फेस नहीं करना चाहता है ना, क्योंकि लोग भी उससे डर जाते हैं, उसका half side of the face burnt है। तो वो छुपने के लिए कोई आसपास जगह देख रहा होता है, तभी उसको एक खाली गार्डन दिखता है। तो वो क्या करता है, खाली गार्डन देखते ही उसकी दीवार कूद के गार्डन के अंदर चला जाता है, है ना। उसका बस एक इंटेंशन यही था कि मैं छुप जाता हूँ थोड़ी देर लोगों से, ताकि लोग मेरे फेस के बारे में कुछ कमेंट ना करें। लेकिन जैसे ही वो गार्डन में जाता है तो इतने में पीछे एक आदमी खड़ा होता है और वो आदमी रहता है मिस्टर लेम, जो कि एक ओल्ड एज्ड मैन है। और वो उस बच्चे से बोलते हैं, बेटा संभल कर चलो, नीचे एप्पल्स गिरे हुए हैं, तुम ट्रिप हो जाओगे, तुम्हें लग जाएगी। तो जैसे ही भाई साहब अपना जो डेरेक है वो देखता है मिस्टर लेम को, तो उसको बहुत ज़्यादा गिल्टी फील होती है कि यार मैं बिना परमिशन के ऐसे किसी के गार्डन में ट्रेसपास मैंने कर लिया है। लेकिन मिस्टर लेम एकदम वेलकमिंग नेचर के रहते हैं, वो उसको वेलकम करते हैं कि आइए पधारिए हमारे गार्डन में। और वो बोलते हैं कि कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको यहाँ पर से जाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि मैं यहाँ पर हूँ। तो इस पर डैडी बोलता है कि मुझे लगता है कि आप अंदर से डरे हुए हो, है ना, भले ही बाहर से आप शो नहीं कर रहे हो, लेकिन अंदर से भाई साहब सारे लोग मेरे से डर जाते हैं क्योंकि मेरा फेस ही ऐसा है। तो इस पर मिस्टर लैम बोलते हैं कि नहीं भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है। और वो यहाँ से बात बदलने की कोशिश करते हैं कि चलो आ जाओ अपन दोनों मिलकर क्रैब एप्पल्स को तोड़ते हैं। तो इस पर डैडी बोलता है कि देखो सब लोग ऐसा ही करते हैं, है ना, वो मेरे से डरते हैं और इसलिए बात बदलते हैं। तो यहाँ पर जो अपने मिस्टर लैम्ब है वो समझ जाते हैं कि नहीं भाई साहब, इसका कहीं ना कहीं जो व्यू टुवर्ड्स लाइफ है बहुत ज़्यादा नेगेटिव है और इससे बात करनी पड़ेगी ताकि इसका जो व्यू है वो एकदम पॉजिटिव हो जाए। देन इसके बाद उन दोनों की कन्वर्सेशन स्टार्ट होती है and Derry and how he hates people behaving like this, है ना। तो डेरी बताता है कि यार देखो मुझे बहुत बेकार लगते हैं वो लोग जो इस तरह से पीछे से मेरी बुराई करते हैं, मेरे सामने भी मेरी बुराई करते हैं।
मिस्टर लैम उसको दिलासा देते हैं कि भाई ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और तू टेंशन मत ले, मेरा खुद का एक जो पैर है वो टिन का पैर है, है ना, और मैं भी डिसेबल्ड हूँ, बच्चे मेरा भी मजाक उड़ाते हैं, वो मुझे लैमी लैम लैमी लैम करके बुलाते हैं ना, लैमी लैम मतलब होता है लंगड़ा लैम, तो ये सब बोलते हैं मुझे। लेकिन ठीक है भाई साहब, मुझे तो यार नाम बहुत ही अच्छा लगता है, ऐसा लगता है मुझ पर सूट करता है, तो मैं तो अपनी लाइफ को एकदम फुली एंजॉय करता हूँ। उनका जो कन्वर्सेशन है वो और आगे बढ़ता है और इसमें डेरी का जितना भी फियर है, हेट्रेड है, डिप्रेशन है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर बाहर आती है। मिस्टर लैम उसको बार बार बोलते रहते हैं पॉजिटिव चीज़ों के बारे में और before long they become friends and Mister Lamb ask Derry to assist him, है ना। फिर वो बोलते हैं कि चल आजा, अब अपन मिलके ये जो सिंस एप्पल है बहुत ऊपर है तो हम दोनों मिलकर इन एप्पल्स को तोड़ेंगे और इनकी जेली बना के बच्चों में बांटेंगे। Derry state him that sir मैं बहुत ज़्यादा अपने घर से दूर आ चुका हूँ और मेरी मम्मी ज़रूर से परेशान हो रही होगी, मैंने उनको बताया नहीं है, तो मैं एक बार जल्दी से जाता हूँ, बता के आता हूँ और फिर हम दोनों मिलकर एप्पल तोड़ेंगे। तो हाँ, मिस्टर लैम्बे बोलते हैं कि बिल्कुल यार तुम्हें अपनी मम्मी को बताना चाहिए, लेकिन हाँ मुझे ऐसा लगता है कि अब तुम्हारा आना मुश्किल है और अगर तुम आओगे तो तुम अपने ही मन से आओगे, तो इस तरीके की बात वो डेरी को बोलते हैं। तो डेरी बोलता है कि यार अभी तो आप बहुत पॉजिटिव पॉजिटिव बातें कर रहे थे, अचानक से एकदम नेगेटिव कैसे हो गए आप। तो फिर वो बोलता है कि तुम समझ जाओगे, है ना, तुम घर पे जाओगे तो शायद तुम्हें वहाँ पर से रजिस्ट करेंगे, लेकिन अगर तुम्हारा दिल परिवर्तित हो चुका होगा तो तुम अपने आप आओगे। तो डेरी को ऐसा खास प्रभावित होता नहीं इस लाइन से, बोलता है कि चलो ठीक है मैं आता हूँ जल्दी से, है ना, और फिर हम दोनों मिलकर एप्पल को तोड़ते हैं। इवेंचुअली डेरी है ना वहाँ पर अपनी मम्मी के पास जाता है, उनसे बातचीत करता है। उनकी मम्मी बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव रहती है, तो वो डेरी से बोलती नहीं बेटा वो स्ट्रेंजर के साथ आपको नहीं रहना है और उनके बारे में तो लोग बाग बात भी जाने क्या जाने क्या बोलते हैं। तो इतने में जो अपने डैडी है वो बोलता है कि नहीं मम्मी, वो एक ऐसा इंसान है जो अगर मैं जिनसे वापस नहीं मिला तो डेफिनेटली मैं हमेशा नेगेटिव ही रह जाऊंगा, उन्होंने मुझे पॉजिटिव बनाया अपनी लाइफ में। तो वो अपनी मम्मी का कहना ना मानते हुए दौड़ के चला जाता है मिस्टर लैम के गार्डन में। अब सीन थ्री आता है, ठीक है, सीन टू हो गया डेरी का घर। अब सीन थ्री में जब हम आते हैं तो मिस्टर लैम अब तक उनको लगता है कि अब तो क्या ही आएगा वो, है ना, जो भी यहाँ से जाता है शायद ही लौट के आता है। तो फिर मिस्टर लैम खुद ही वो सीढ़ी लेते हैं और एक स्टिक लेके एप्पल को तोड़ने लग जाते हैं। जैसे ही वो ऊपर चढ़ते हैं तो उनकी सीढ़ी एकदम से ट्रिप हो जाती है और वो नीचे गिर जाते हैं। जैसे वो नीचे गिरते हैं तो वो बेहोश से हो जाते हैं। इतने में डेरी आ जाता है। डेरी देखता है, है ना, वो चिल्लाते चिल्लाते आता है, मिस्टर लैम मैं आ गया, मैं आ गया, मैं आ गया, है ना। और जैसे वो देखता है कह रहे मिस्टर लैम तो सामने पड़े हुए हैं, तो दौड़ के जाता है कि मिस्टर लैम उठो, मिस्टर लैम उठो, और आ, मैं आ चुका हूँ, मैं आ चुका हूँ। लेकिन भाई साहब वहाँ पर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है। मोस्ट प्रॉब्ली वो मर चुके होंगे, लेकिन हाँ अगर हम चैप्टर की लाइंस को देखें तो कहीं पर ये नहीं लिखा है कि वो मर चुके हैं, ठीक। तो हम यही मान के चलते हैं कि वो बेहोश है और वो अभी होश में नहीं है और अनकॉन्शियस है, और यहीं पर ये वाला जो चैप्टर है वो समाप्त हो जाता है।
अब आगे हम बढ़ते हैं। कंक्लूज़न क्या है यार, इस चैप्टर का कंक्लूज़न यही है, अगर आपसे एग्जाम में भी पूछा जाता है तो we should never feel shame on our appearance. तो हमें कभी भी हम कैसे दिखते हैं उस पर हमें शेम फील नहीं करनी है और हमेशा पॉजिटिव एंड ऑप्टिमिस्टिक रहना है अपनी लाइफ के अंदर। अब हम देख लेते हैं प्लॉट क्या है पूरा। तो ये जो प्ले है ना, प्ले मतलब क्या होता है, एक नाटक है। जैसे आपने देखा होगा नवरात्रा के दौरान रामलीला का आयोजन किया जाता है, है ना। तो रामलीला भी क्या है, एक प्रकार का प्ले है जिसमें पीछे बैकग्राउंड्स रहते हैं और आगे बहुत सारे जो आर्टिस्ट हैं वो परफॉर्म करते हैं। तो इस प्रकार से ये भी प्ले है जिसके दो मेन कैरेक्टर है, मिस्टर लैम जिनका एक टिन का लेग है और डेरी जो कि एक मेंटली और फिजिकली डिस्टर्ब्ड बच्चा है जिसका एक side of the face burnt है। अब ये जो सीन है ऐसे अनफोल्ड होता है कि Derry have accidentally reach the garden, ठीक है। वो घर से सोच के नहीं आया था कि मैं गार्डन ही जाऊंगा, लेकिन एक्सीडेंटली वो वहाँ पर पहुंच जाता है। डेरी की बहुत ही पेसिमिस्टिक अप्रोच होती है। पेसिमिस्टिक मतलब नेगेटिव है ना टुवर्ड्स लाइफ। और ऐसा क्यों था? क्योंकि उसका एक फेस जो था वो बर्न था और वो अपने आप को लोगों से सेक्ल्यूट या आइसोलेट करना चाहता था, वो हमेशा अलग रहना चाहता था। और लोगों के जो भी कमेंट्स होते थे उसका उस पर भाई साहब बहुत ही आसानी से अफेक्ट हो जाता था। और यहाँ तक कि उसको थोड़ी सी चिंता अपने पेरेंट्स की भी थी क्योंकि बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव थे और इससे भी वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब रहा करता था। देन प्लॉट अगर हम आगे बढ़ाएं तो Derry came to Mister Lamb in the garden और जो अपने मिस्टर लैम थे उनका एक लेग टिन का था। और ये टिन का लेग क्यों लगाना पड़ा? क्योंकि भाई साहब वो पहले सिपाही थे और वॉर में उनका जो एक लेग था वो ब्लास्ट हो गया था, वो ख़त्म हो गया था। अब अगर हम कंपैरिजन करें डेरी और मिस्टर लैम का, तो भाई साहब मिस्टर लैम एक बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक व्यक्ति, ऑप्टिमिस्टिक मतलब पॉजिटिव टुवर्ड्स लाइफ, और he did all his work accepting his deformity and wanted to live happy life, है ना। तो उनको पता है कि भाई मैं uh, मैं डिसेबल्ड हूँ, मेरा डिफॉर्मिटी है, लेकिन वो उसको एक्सेप्ट करते हैं और अपनी लाइफ को एकदम मस्त खुल के जीते हैं। मिस्टर लैम बहुत ही फ्रेंडली ह्यूमन बीइंग है जो कि वेलकम करते हैं सभी को, है ना। हमेशा अपने गार्डन को ओपन रखते हैं कि भाई जो भी आएगा आएगा, मेरा दोस्त बन जाएगा। इवन वो डेरी से भी बोलते हैं कि भाई तू भी मेरा दोस्त है, तो डेरी मना करता है भाई अभी पाँच मिनट तो हुए नहीं मिले और तुमने मुझे दोस्त बना लिया, है ना। तो बोलता है नहीं, जो भी मेरे गार्डन में आता है वो मेरा दोस्त बन जाता है। वो ऑप्टिमिस्टिक अपनी जो कंप्लीट लाइफ है उसको जीते हैं और इसका एग्जाम्पल भी देते हैं कि कैसे वो हैप्पी रहते हैं, है ना। मतलब जनरली क्या करते हैं लोग, दूसरों को देखकर जलते हैं या फिर चीज़ों में कमियां निकालते हैं, है ना। वो एग्जाम्पल लेते हैं कि चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे ये देखो मेरे गार्डन में बहुत सारी वीड लगी हुई है, वीड मतलब अनवांटेड प्लांट, लेकिन मुझे इनसे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना, क्योंकि भाई साहब ये भी तो एक फॉर्म ऑफ लाइफ है जिसको भगवान ने बनाया, और कैसे हम भगवान के बनाई गई चीज़ को है ना उससे हम नफ़रत करें, तो मैं मैं उससे भी खुश रहता हूँ। यहाँ तक कि वो बी का एग्जाम्पल देते हैं कि एक मधुमक्खी है भाई साहब, वो करती है, है ना, लोगों को नॉइज़ लगती है, लेकिन मुझे तो ये भाई साहब मधुर संगीत लगता है, क्योंकि ये भी क्रिएशन ऑफ गॉड है। तो जो भी क्रिएशन ऑफ गॉड है, तुम मैं सब सारे मुझे अच्छे लगते हैं। तो बिल्कुल बहुत पॉजिटिव है अपनी लाइफ के प्रति। एंड um, वो बताते हैं कि कैसे वो अपने घर के पर्दों तक को भी, पर्दे भी नहीं लगाते कि भाई मुझे खुला खुलापन एकदम सबसे बढ़िया लगता है। बहुत डेरी और मिस्टर लैम दोनों अपोजिट थे यार अपनी अप्रोच में, है ना। दोनों ने ही फेल, फेस किए चैलेंजेस अपनी लाइफ में, लेकिन दोनों का अप्रोच था वो बहुत डिफरेंट था। अब on meeting mister Lamb, Derry को रियलाइज़ होता है दैट उसका जो लाइफ के प्रति ओपिनियन है वो गलत है, और, uh, डेरी स्ट्रांगली बिलीव करता है कि मिस्टर लैम ने उसकी मदद करी है उस एक शेल से बाहर आने में, है ना, जिसके अंदर वो फंसा हुआ था, और उसने एक नए पर्सपेक्टिव से पूरी दुनिया को देखा है। पर्सपेक्टिव मतलब नज़रिया। अब जैसे ही, अ, घर जाता है तो डेरी की मम्मी उसको बोलती है, है ना, कि कहाँ गए थे, क्या था, और स्ट्रिक्टली मना किया जाता है कि भाई उन स्ट्रेंजर के साथ तुझे नहीं रहना है। लेकिन डिस्पाइट द वार्निंग, जो डेरी था यार अब एकदम अंदर से चेंज हो चुका था, और, अ, अ, उसको बहुत ज़्यादा सेफ सिक्योर फील होता था मिस्टर लैम के साथ, तो वो वहाँ पर जाता है उनकी कंपनी में। On reaching the garden mister Lamb बहुत शॉक, ही वॉज शॉक्ड, है ना, जैसे उनको देखता है कि भाई ये क्या हो रहा है, ये तो गिरे हुए हैं। कंटिन्यूसली वो ट्राई करता है उनको वेव करने की, है ना, उठाने की, लेकिन भाई साहब वो नहीं उठते हैं। थीम अगर हम देखें तो यार यहाँ पर दो स्पेशली एबल्ड व्यक्तियों के बारे में हमें बताया गया है और कैसे उनके जो ओपिनियंस है वो डिफरेंट डिफरेंट है। इस प्ले के अंदर आइसोलेशन, डिसोलेशन या सेकल्शन की बात की गई है ना, तीनों का मतलब एक ही होता है, अकेलापन, कि कैसे मिस्टर लैम और डेरी दोनों ही कहीं ना कहीं अकेलेपन से गुजर रहे थे। लेकिन हाँ, जो मिस्टर लैम है वो अपने गार्डन को खुला रखते थे, घर में पर्दे नहीं लगाते थे ताकि जितनी हो सके वो लोगों से बात कर पाए। अब यहाँ पर सिर्फ उनकी फैमिली का जिक्र नहीं है, वहीं पर डेरी उसकी फैमिली है, लेकिन फिर भी वहाँ पर क्या हो रहा है, वो इतना खुल के सारी अपनी बातों को शेयर नहीं कर पा रहा है और वो भी आइसोलेशन से यहाँ पर डील कर रहा है। देन इसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आपको कैसे अपने जीवन में जितने भी लूप होल्स हैं भाई आप उनको एक्सेप्ट करो और एकदम साहस से आप उनका सामना करो। सुजैन हिल यहाँ पर ब्यूटीफुली एक मैसेज भी देती है कि भाई जो फिजिकल पेन है, फिजिकल इम्पेयरमेंट है, उसका पेन बहुत कम होता है मेंटल इम्पेयरमेंट से, है ना। मतलब अगर किसी ने दिमाग पे चोट कर दी तो भाई, या दिल की चोट या दिमाग की चोट भाई साहब वो और ज़्यादा घातक होती है इंस्टीड कि आप कोई, कोई फिजिकली मुक्का मार दे। तो उस चीज़ के बारे में यहाँ पर बताया गया है। देन कैरेक्टर्स की बात करें तो देखो सीधा सीधा क्वेश्चन आ जाता है कैरेक्टर स्केच। तो मिस्टर लैम जो थे एक बहुत ही एजेड इम्पेयर्ड मैन थे, जिनका एक जो पैर था वो वॉर में लॉस हो गया था और अब उनके पास टिन का लेग था। उनके गार्डन में एक बड़े से एप्पल का ट्री था एंड बच्चे उनको लेमी लैम बोलते थे। और ये उनको अच्छा भी लगता था कि ठीक है भाई साहब लेम लेम बोलो, ये भी मस्त है, कोई दिक्कत नहीं है। और बहुत ही मैच्योर थे और सारी प्रॉब्लम्स को एकदम ब्रेव हार्ट से एक्सेप्ट करते थे। इन्होंने यहाँ तक कि मोटिवेट कर दिया डेरी को भी अपनी लाइफ में कि कैसे पॉजिटिव रहना चाहिए और कैसे चीज़ों से भागना नहीं चाहिए, है ना। यहाँ पर वो एक कहानी भी बताते हैं एक व्यक्ति की जो कि अपने आप को घर में बंद करके रखता है कि मैं बाहर जाऊँगा मर जाऊँगा, लेकिन भाई साहब क्या होता है, घर में ही जब वो बैठा हुआ रहता है तो पीछे की दीवार पे एक बड़ी सी पेंटिंग होती है, उसके सर पर गिर जाती है और मर जाता है। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि कैसे आपको अपने आप को रिस्ट्रिक्ट नहीं करना है और अगर आप बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव भी हो जाओगे तो वो आपके लिए घातक ही रहेगा। अब जो रोल था मिस्टर लैम का डेरी की लाइफ में बहुत ही रिमार्केबल था और उन्होंने डेरी के अंदर एकदम बिज़ायर चेंज लिया है ना, बिज़ायर मतलब एकदम बड़ा सा चेंज उन्होंने क्रिएट कर दिया। इसलिए कहीं ना कहीं डेरी मिस्टर लैम को पिक्यूलर भी बोलते हैं कि यार बहुत स्ट्रेंज हो आप, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव बातें कर रहे हो, है ना, आज तक ऐसी बातें मैंने कभी सुनी ही नहीं है, तो इसलिए उनको पिक्यूलर या स्ट्रेंज भी बोलता है। कई बार ये वाला क्वेश्चन भी आ जाता है। डेरी के कैरेक्टर्स के चाहे तो वो फोर्टीन ईयर ओल्ड बॉय था और पार्शियल बर्न था उसका फेस एसिड के कारण। बहुत कॉन्शियस था कि लोग उसको क्या कहेंगे और उसको इतना अच्छा नहीं लगता था जब लोग उसको सिंपथाइज करते थे। अपने आप को वो भाई बहुत अगली मानता था कि मैं अगली हूँ ही और कोई कभी मुझे प्यार नहीं करेगा, कोई मुझे कभी किस नहीं करेगा। यहाँ पर mister Lamb Beauty and the Beast की बात करते हैं तो भी वो चढ़ जाता है कि भाई ये सब कहानियों में, फिल्मों में, कॉमिक्स में होता है, असल लाइफ में कोई बीस्ट से कोई ब्यूटी प्यार नहीं करती है, है ना। और यहाँ तक कि मैं अगर खुद की बात करूँ तो भाई मेरे को तो कभी नहीं लगता कि कोई मुझे किस करेगा। यहाँ तक कि जो मेरी मम्मी भी है वो भी मुझे पार्शियल फेस पे किस करती है ना, मतलब जो फेस बर्नट है वहाँ पर किस नहीं करती। तो अब सोचो घर वाले ही भेदभाव कर रहे हैं तो बाहर वाले तो क्या ही कोई करेगा। तो इस पर फिर वापस मिस्टर लैम बोलते कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं है, आ, तू तो बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट है कि भाई तेरे पास हाथ पैर आँख नाक कान सब कुछ है, है ना, उन लोगों के बारे में सोच जिनके पास ये भी नहीं है। तो बिल्कुल इन सारी चीज़ों से डेरी मोटिवेट होता है और उसका एटीट्यूड जो था टुवर्ड्स लाइफ एकदम चेंज हो जाता है। ना वो रियलाइज़ करता है कि अगर मैं प्रॉब्लम से भागूंगा तो भाई साहब ये कोई सोल्यूशन नहीं है, मुझे यहाँ पर चैलेंजेस को एक्सेप्ट करना है और एक हैप्पी लाइफ जीने की कोशिश करनी है। देन इसके बाद पूछा जाता है कि क्या on the face of it title एकदम सही है, तो बिल्कुल आप बताओगे कि यार बहुत कमाल का ये टाइटल है, है ना, क्योंकि इसके अंदर जो पूरी कहानी है वो डेरेक और मिस्टर लैम के आसपास घूमती है। और इसमें बिल्कुल जो डेरेक है उसके फेस के बारे में बताया गया है ना कि on the face of it, उसके फेस के कारण क्या है, उसके फेस में वो जो बर्नट जो उसका फेस है उसके कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। और दूसरा यहाँ पर से आप इसको एक और डायमेंशन ये निकाल सकते हो कि on the face of it है ना, तो जितनी भी प्रॉब्लम्स आए आपको उनको फेस करना है, आपको उनका सामना करना है और एकदम ब्रेव हार्टेडली आपको उन चीज़ों को डील करना है और अपनी लाइफ को एकदम हैप्पीली जीना है ना। On the face of it क्या होना चाहिए, हैप्पीनेस होना चाहिए। तो इस तरह से आप इस टाइटल को जस्टिफाई कर सकते हैं।
देन ये समरी हमने ऑलरेडी देख ही ली है, है ना, तो इसको आप बिल्कुल लास्ट टाइम पे एग्जाम में रिवाइज करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। देन एक छोटा सा अपडेट मैं आपको दे देता हूँ यार कि अभी एक बहुत ही कमाल का Combo Offer चल रहा है CBSE plus CUET के Subscription के लिए, जहाँ पर आप Class 12 की एग्जाम्स आने वाली है तो आप एकदम जो भी फाइनल बैचेस चलेंगे उनका आप लाभ ले सकते हैं, प्लस क्लासेस का लाभ ले सकते हैं, और साथ ही आगे अगर आप CUET की भी परीक्षा देंगे तो उसका भी Subscription आपको साथ में मिल जाएगा। तो अभी सिक्स मंथ वाला ऑफर चल रहा है जिसके अंदर आप जस्ट फोर नाइन नाइन में जब आप अपने Subscription को परचेस करते हैं तो वहाँ पर एक और ऑप्शन आ जाएगा प्लस CUET वाला, और दोनों को बंडल करके आप अपने Subscription को ले सकते हैं। तो लिमिटेड पीरियड ऑफर है और इसका आप लाभ लीजिएगा। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप अनलॉक कोड यूज़ कीजिएगा APpedia हंड्रेड, जिससे आपको ये जो कंप्लीट ऑफर है इसका लाभ मिल जाएगा। बढ़ते अब हम आगे कुछ एमसीक्यूज़ को देख लेते हैं। किसने लिखा है On the face of It, तो मैंने आपको ट्रिक बताई थी, फेस पर क्या है, सूजन है, है ना, तो option number A is the right answer. ये प्ले किसको फीचर कर रहा है, तो ये एक ओल्ड मैन और स्मॉल बॉय को फीचर कर रहा है, ऑप्शन नंबर ए। देन उसके बाद मिस्टर लैम कौन है, एक ओल्ड मैन है, option C. What were Mister Lamb and Derry victims of, दोनों किस चीज़ के विक्टिम थे, तो दोनों ही फिजिकली इम्पेयर्ड थे ना, एक का फेस में दिक्कत थी, एक के पैर में दिक्कत थी, तो option number B. Why did Mister Lamb help Derry, तो क्यों हेल्प करते हो, बिकॉज वो देख लेते हैं कि यार डेरी का जो व्यू है टुवर्ड्स लाइफ बहुत ही ज़्यादा पेसिमिस्टिक है, इसको ऑप्टिमिस्टिक बनाना पड़ेगा। He wanted Derry to change his view of life, hence वो हेल्प करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी। डेरी कौन था, तो डेरी का पूरा नाम या एक और नाम था डेरेक, और एक ये चौदह साल का लड़का था जिसका half side of the face acid के कारण बर्न था, ऑप्शन नंबर ए। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इनको आंसर करते हैं। Why was Derry unhappy with his parents, and second है कि how does Mister Lamb try to remove the fear of confronting the world of Derry. तो जो अपना डेरी था वो अनहैप्पी क्यों था उसके पेरेंट्स से, बिकॉज यार uh, वो सफोकेटेड फील करता था अपने घर के अंदर, उसके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव थे, and his parents thought that what would Derry do with such a face after their death, है ना। तो उनके पेरेंट्स को कहीं ना कहीं चिंता भी थी कि यार इस लड़के का क्या होगा जब हम नहीं रहेंगे, ठीक है, तो इसलिए वो उसको इतना अच्छा नहीं लगता था अपने माता पिता के साथ। How does Mister Lamb try to remove the fear of confronting world, है ना, कन्फ्रंटिंग मतलब सामना करना, तो डेरी तो भाई साहब सामना ही नहीं करना चाहता था विश्व का या अपने आसपास के लोगों का। तो मिस्टर लैम डेरी को कॉन्फिडेंस देते हैं, उसको एक करेज देते हैं और उसको एडवाइस करते हैं कि कैसे आपको चीज़ों से भागना नहीं है या और उनका डटकर सामना करना है, है ना। और वहाँ पर वो बोलते हैं कि भाई तू अपने इस फिजिकल इम्पेयरमेंट से ऊपर उठ और अपने आप को प्यार करना सीख, self love is the most important thing, और एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव से आप अपनी ज़िंदगी को जिएंगे तो आप बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाएंगे। तो यही सारी बातों को आपको लिखना है। पी वाई क्यू अगर हम देखते हैं तो what is the attitude of Mister Lamb to the small boy, तो एकदम जेंटल प्रोटेक्टिव अकोमोडेटिंग एटीट्यूड रहता है, है ना, like an elder in the family. वो बिल्कुल उसको एडवाइस करते हैं, इंस्ट्रक्ट करते हैं कि कैसे आपको अपनी लाइफ को जीना है, और उसको बताया जाता है कि भाई तेरे को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है।
देन अगला है you got burnt in a fire says Mister Lamb, what do you think had happened to Derry's face. क्या हुआ था? तो एसिड के कारण उसका जो आधा फेस था वो बर्न्ट हो गया था, ठीक है। तो यही बात आपको लिखनी है यहाँ पे। प्रैक्टिस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपके लिए कि in which section of the play does Mister Lamb display करते हैं signs of loneliness and disappointment and what are the ways in which Mister Lamb tries to overcome this feeling, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा हिंट आपको दे देता हूँ। तो मिस्टर लैम कब लोनलीनेस दिखाते हैं? तो मिस्टर लैम बताते हैं, है ना, कि कैसे वो अपने पूरे गार्डन को ओपन करके रखते हैं ताकि लोग उनके पास आए, है ना, लोग उनसे बात करें। वो लोनली है इसलिए तो ओपन करके रखते हैं, वरना नहीं करते, है ना। वो अपने घर में कर्टन्स नहीं लगाते ताकि सारे, है ना, बिल्कुल ओपन हो रहे हैं, और ओपन रहने का मेन कारण ही इसलिए है ताकि वो लोनली है। देन इसके बाद आप इसमें बता सकते हैं कि क्या वो करते हैं इसको ओवरकम करने के लिए। तो किताबें पढ़ते हैं, है ना, वो लोगों से बातचीत करते हैं, वो एप्पल की जेली बनाते हैं, तो ये सारे काम वो करते हैं इस फीलिंग को ओवरकम करने के लिए। देन इसके बाद ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसका आंसर आपको दे रखा है, आप इसको देख लीजिएगा। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन को अगर हम देखें तो एक्चुअल पेन और inconvenience caused by physical impairment is often much less than the sense of alienation felt by person with disability. What kind of behaviour that a person expect from others. तो ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है एंड एग्जाम में आने की पूरी प्रोबेबिलिटी है इसकी। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि यार जो एक्चुअल पेन रहता है, है ना, फिजिकल इम्पेयरमेंट से, फॉर एग्जाम्पल मेरी एक उंगली नहीं है, उस उंगली नहीं होने का पेन मुझे इतना नहीं रहेगा जितना मुझे एक सेंस ऑफ एलियनेशन का रहेगा कि सब मुझे एक अलग निगाह से देख रहे हैं, वो पेन ज़्यादा बड़ा है। तो बिल्कुल इस स्टोरी के अंदर दो डिसेबल लोगों की बात यहाँ पर बताई गई है और उनको सिर्फ फिजिकल पेन नहीं जबकि इमोशनली भी वहाँ पर उनके साथ बहुत ही बेकार बिहेवियर किया जाता है लोगों के द्वारा और लोग उनको डिसलाइक करते हैं, है ना। डेरी का फेस बर्न्ट है और सब लोग उसको अगली बोलते हैं, मिस्टर लैम को सब लैमी लैम बोलते हैं, ठीक है, और कॉन्स्टेंटली उनको ये पेन फील करवाया जाता है सोसाइटी के द्वारा। तो बिल्कुल इस बात को आपको लिखना है, कैसे लोनलीनेस के बारे में यहाँ पर बात बताइए वो लिखना है आपको। तो इस तरह से आप इस आंसर को डील करेंगे। CBSE के सैंपल पेपर में बहुत ही कमाल का प्रश्न पूछा गया है। Mister Lamb calls Derek his friend while Derek refuses his affirmation. Would you consider their relationship with each other as friendship? Yes and support करना है आपको अपने आंसर को, ठीक है। तो वही वाली बात जो मैंने आपको बताई थी कि जो मिस्टर लैम्ब है वो बोलते हैं सारे मेरे दोस्त थे, तू भी मेरा दोस्त है। डैडी बोलता है भाई अभी तो मिले, अभी से कैसे दोस्त हो गए। तो आप बताइए कि क्या वो दोस्त हैं या फिर नहीं, ठीक है। तो इसको भी आप डील करना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसका मैं आपको हिंट दे देता हूँ। तो जब दोनों मिलते हैं, है ना, मस्त बातचीत होती है और डेफिनेटली हम इसको एक फ्रेंडशिप ही बोलेंगे, है ना, क्योंकि फ्रेंड इज समवन जिससे आप अपने दुख दर्द को शेयर कर सको, एंड यहाँ पर दोनों ही अपने दुख दर्दों को शेयर करते हैं, है ना। फ्रेंड इज समवन जो कि आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कर दे कि कैसे बाहर निकलना है, तो डेफिनेटली यहाँ पर डायरेक्ट को सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाता है मिस्टर लैम का, ठीक। तो आप बोल सकते हो कि yes they were friend and above friend. अगर हम फ्रेंड से भी बढ़कर देखें तो Mister Lamb was a guardian या he was like a companion to the डेरिक, है ना। तो इस तरह से आप इसको कंक्लूड कर सकते हो। देन क्वेश्चन बैंक आपको मिल जाएगा इस वाले चैप्टर की, जब आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चंस आपको एमसीक्यू प्लस जो आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं उनके सोल्यूशंस वो सब मिल जाएंगे।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम vistas के chapter 8 memories of childhood को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं जिनके एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो Start करते हैं आज के इस वीडियो को।
तो आइए अब हम आगे बढ़ाते हैं अपने मिशन 100 को और लेटेस्ट CBSE के सिलेबस के हिसाब से हम यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं। तो आज हम कवर करेंगे चैप्टर 8 ऑफ द vistas जिसका नाम है Memories of Childhood. और ये जो चैप्टर है ये बेसिकली दो पार्ट्स में है। एक है the cutting of long hair जिसको लिखा है जितकला सा ने, और एक और है we too are human being जिसको लिखा है बामा ने। तो आज के इस लेक्चर के अंदर हम इन दोनों को कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं जितकला सा मैडम की। तो जितकला सा एक नेटिव अमेरिकन राइटर है और बहुत ही फेमस ये म्यूजिशियन, इंडियन राइट एक्टिविस्ट और एक बहुत ही ग्रेट एजुकेटर भी रही हैं। देन इसके बाद इनकी जो राइटिंग है यार वो डिपिक्ट करती है सेल्फ आइडेंटिटी को और उनकी विक्ट्री को over the conflict between the culture and racial discrimination. तो क्या होता है भाई साहब cultural and racial discrimination? Racial मतलब होता है रंग के बेसिस पर भेदभाव करना। जैसे आपने सुना होगा पहले अफ्रीका में जो भी काले लोग हैं उन उनके साथ भेदभाव किया जाता था गोरों के द्वारा, ठीक है। तो ये जो गोरा काला वाला भेदभाव है इसको हम रेशियल डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं। और आज भी अगर हम देखें तो जो भारतीय लोग हैं उनके साथ कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, है ना, ऑस्ट्रेलिया, यूके और अपने यूएस जैसी कंट्रीज़ के अंदर। तो इसके खिलाफ इन्होंने अपनी राइटिंग्स में आवाज़ उठाई है। बहुत ही फेमस ये पोएट हैं और मतलब राइटर हैं, और इनका असली नाम था गेर्ट्रूड सिमंस बोनिन। तो हालांकि अपने को तो असली नाम याद नहीं रखना है, हमें तो इनका बस पेन नाम याद रखना है जो कि है जितकला सा। अपनी राइटिंग में इन्होंने कल्चरल आइडेंटिटी के क्राइसिस के बारे में बताया है ना, क्योंकि जब भी हम विदेश में जाते हैं तो वहाँ पर कहीं ना कहीं हम सामने वाले कल्चर में ढलने की कोशिश करते हैं या फिर माहौल ही ऐसा बन जाता है कि हमें उसमें ढलना पड़ता है और कहीं ना कहीं हम अपने कल्चर को लूज़ कर देते हैं। और इस चैप्टर के अंदर बॉन्डिंग ऑफ द फैमिली का भी जिक्र किया गया है। तो चितकला सा, जैसा कि मैंने आपको बताया, इनका असली नाम था गेर्ट्रूड सिमंस बोनिन और इनका जन्म 1876 के अंदर हुआ था। बहुत extremely talented, educated native American women थी, है ना। नेटिव अमेरिकन का मतलब जिनका ओरिजिन इंडिया का है लेकिन वो रह रहे हैं अमेरिका के अंदर। तो उन्होंने स्ट्रगल किया और कैसे उन्होंने अपने इस स्ट्रगल में जीत हासिल करी, कैसे उनको प्रेजुडिस मतलब भेदभाव का सामना करना पड़ा, ये सारी बातों को हम इस चैप्टर में देखेंगे। पेन नेम है इनका जितकला सा और इनके आर्टिकल्स को पब्लिश इन्होंने मतलब देश और दुनिया में किया। देन अपने वर्क्स में इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया यार जो भी सुपरस्टिशंस रहते हैं और क्या यहाँ पर है ना समस्याओं का सामना करना पड़ता है एक नेटिव अमेरिकन वुमेन को, वो भी यहाँ पर इन्होंने अपनी इस राइटिंग्स के अंदर बताया है। कुछ इंपॉर्टेंट शब्द मैं आपको बता देता हूँ जिनको आप एज ए कीवर्ड्स यूज़ कर सकते हैं अपनी एग्जाम में। तो पहला वर्ड है बेयर। बेयर का मतलब होता है अनकवर्ड, है ना, जिसको कवर नहीं किया गया हो। देन बेलफ्राई, इसका मतलब होता है part of a bell tower. तो बेल टावर जैसे आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा है, जहाँ पर घंटी लगी रहती है, बड़ा सा टावर है, तो उसका एक पार्ट होता है बेलफ्राई। देन क्रैशिंग मतलब ब्रेक थ्रू, है ना, कहीं पर से ब्रेक करके आगे बढ़ जाना। क्लैटर, क्लैटर का मतलब होता है साउंड ऑफ हैवी ऑब्जेक्ट, है ना, जब कोई हैवी ऑब्जेक्ट गिरता है तो उस साउंड को क्लैटर कहा गया है। देन बेडलेम, बेडलेम का मतलब होता है अनरेस्ट, है ना, बिल्कुल अजीब सा लगना। देन अनस्किल्ड मतलब जो कि ट्रेंड नहीं हो। कैप्चर करना मतलब किसी को कैच या अरेस्ट करना। मॉडर्नर्स, इसका मतलब क्या होता है, पर्सन एट अ फ्यूनरल, है ना, तो अगर किसी की अंत्येष्टि हो रही है, शोक सभा है, है ना, और वहाँ पर अगर आप अपना दुख प्रकट करने गए हैं तो आपको मॉर्नर्स कहा जाएगा। देन कावर्ड, कावर्ड मतलब होता है डरपोक का। अब बढ़ते हैं हम आगे, देख लेते हैं क्या है। तो ये जो स्टोरी है वो स्टार्ट होती है जित कलासा के first day in a boarding school. तो अमेरिका में ये वाला स्कूल था जिसका नाम था चार्ली इंडियन स्कूल। तो बेसिकली ये जितने भी नेटिव इंडियन थे ना, उनको अमेरिकन कल्चर में ढालने के लिए इस तरह का स्कूल बनाया गया था। और इसमें जितने भी बच्चे थे वो नेटिव इंडियंस थे। उनको ट्रेन किया जाता था to live behind their own culture, कि भाई जो आप भारतीय कल्चर लेके आए हो उसको आप पीछे छोड़ो और be a part of American culture. Chitkala describe करती है कि उनको बहुत ज़्यादा बेकार लगा जब सुबह सुबह, मतलब पहले दिन ही सुबह सुबह भाई साहब उनके ऊपर से चद्दर खींच लिया गया, शॉल निकाल दी गई और है ना फटाक से उनको तैयार होने के लिए बोला गया। अब भाई साहब हॉस्टल्स में तो ऐसा होता ही है, लेकिन वहाँ पर उनको जित कलासा को बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल लगा। तो स्कूल अथॉरिटीज़ ने ये बात बोली और उनसे बोला कि फटाक से तैयार होकर डाइनिंग हॉल में आप पहुँचे। She also wonders about how the other Indian girls agreed, है ना। तो उनको ये लगता है कि यार मतलब कैसे लड़कियां मान रही है, क्यों इतने टाइट टाइट वेस्टर्न कपड़े पहन रही है जिसके अंदर ऑलमोस्ट पूरी उनका बॉडी शेप इजीली विजिबल हो रहा है। लेकिन अब क्या करें भाई साहब, अथॉरिटीज़ के आगे तो सबमिट करना ही पड़ेगा। इवन देयर लॉन्ग हेयर्स, भाई साहब इंडिया में एक ट्रेडिशन है कि लड़कियां लंबे लंबे बाल रखती हैं, तो वहाँ पर वो जो लॉन्ग हेयर्स थे उनको भी कट शॉर्ट करने की बात की गई। और ये तो भाई साहब ये आइडिया ऑथर को बिल्कुल नहीं पसंद आया। Her mother had told her that only a coward's और mourner's hairs should be shaved off, है ना। तो बताती है कि या तो किसी के घर में अगर कोई मर जाता है या फिर कोई बहुत ज़्यादा डरपोक हो, सिर्फ उसके ही बाल यहाँ पर काटे जाते हैं, और ये एक साइन ऑफ कावर्डनेस है ना, डरपोक का ये साइन है। Later on Zitkala-Sa and other girls उनको डाइनिंग हॉल में ले जाया गया, जहाँ पर उन्होंने देखा उनकी एक वार्डन थी, है ना, उसको यहाँ पर पेल फेस वुमेन बोला गया है, और वो यहाँ पर उनको डांटती भी है जब ये लोग टेबल मैनर्स को फॉलो नहीं करते हैं।
जुडविन एक उसकी सहेली रहती है, है ना, जो कि वहीं पर हॉस्टल में रहती है, और वो बोलती है कि मतलब जो जुडविन नाम की लड़की थी इसको इंग्लिश थोड़ी आती थी, तो इसने सुन लिया था कि जितनी भी लड़कियां हैं जिनके बाल बड़े हैं सबके बाल काटे जाएंगे। तो जुडविन फटाक से आती है जितकलासा के पास, बताती है कि मैंने अभी अभी सुना है कि वार्डन आने वाले हैं और हमारे बालों को एकदम कट शॉर्ट करने वाले हैं। तो भाई साहब जितकलासा की तो बत्ती उड़ गई यहाँ से कि ये क्या हो रहा है, <laughs> है ना, ये तो अत्याचार है सरासर, मैं इसके आगे सबमिट नहीं करूँगी और आ, मैं बिल्कुल एक कावड़ या मॉर्नर नहीं बनना चाहती हूँ। तो वो फटाक से वहाँ से निकलती है, किसी कमरे में घुसती है और वहाँ पर एक बेड के नीचे जाकर छुप जाती है, है ना, मतलब वो रजिस्ट कर रही है चीज़ों के आगे। और एवरीवन सब उसको सर्च करते हैं, फाइनली उसको पकड़ ही लिया जाता है। भाई सब कहीं पर जाएगी, वो हॉस्टल में ही थी, तो उसको पकड़ लिया जाता है और उसके बालों को काट दिया जाता है, ठीक है। मतलब पहले उसको बांधा जाता है ताकि भाई ये है ना भग ना जाए वापस से, और फिर उसके बालों को काट दिया जाता है। बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएटेड और डिप्रेस फील होता है जितकलासा को। एंड uh, यहाँ से उसको अपनी मम्मी की भी याद आ जाती है कि यार कैसे जब तक मैं अपनी मम्मी के साथ या फैमिली के साथ थी तब तक एकदम मस्त माहौल था, और जैसे यहाँ पर मैं आई और उसके बाद देखो अत्याचार होना मेरे पे स्टार्ट हो गया। एट द एंड उसको यार सबमिट तो करना पड़ता है लाइक अ हर्ड, है ना, जैसे एक बकरी रहती है ना, तो बकरी अपने मालिक की सुनती है और अगर वो कुछ गलती करती है तो मालिक पीछे से एक डंडा मार देता है। तो इस प्रकार से उसको भी फील हुआ कि यार मैं भी एक ग्रुप ऑफ एनिमल्स की तरह मुझे ट्रीट किया जा रहा है, और यहाँ पर ये वाली कहानी फिर समाप्त होती है। तो यहाँ से हमें क्या सीखने को मिलता है कि जितकलासा भले उस पर अत्याचार हुआ सब हुआ, लेकिन उसने सबमिट नहीं किया, ठीक है, उसने रजिस्ट किया। देन इसके बाद अगर हम इसका प्लॉट देखें, यहाँ से सीधे एग्जाम में आप अपने आंसर्स को लिख सकते हैं कि जो cutting of my long hair है ये एक एग्जर्ट है ना। एग्जर्ट मतलब क्या होता है, एक छोटा सा पार्ट है जिसको लिया गया है, ऑटोग्राफी जो कि लिखी गई है जितकलासा के द्वारा। ये स्टोरी स्टार्ट होती है first day of the boarding school in America से। रिसेस का टाइम था और जितकलासा डिस्क्राइब करती है कि जितनी भी इंडियन गर्ल्स थे बहुत ज़्यादा डिफरेंट वो लग रही थी, क्योंकि ऑलमोस्ट अमेरिकन कल्चर को उन्होंने अडॉप्ट कर लिया था। वहीं के कपड़े, टाइट टाइट क्लॉथ्स, शूज़, है ना, ये सब उन्होंने पहन रखे थे। She was not comfortable, Zitkala-Sa अपनी यार बिल्कुल कंफर्टेबल नहीं थी टाइट क्लॉथ्स पहनने के लिए, और उसको बहुत ज़्यादा बुरा भी इससे फील हुआ। हर स्कार्फ वाज रिमूव्ड, है ना, इंडिया में स्कार्फ स्कार्फ पहन के जाते हैं स्कूल में बच्चे, वहाँ पर वैसे चली गई तो फटाक से उसका स्कार्फ रिमूव कर दिया from the shoulder by the bossy students. Now as she was new admission, तो उसको रूल्स भी नहीं पता थे स्कूल के, and she felt terrified when she got to know that उसके जो बाल हैं उसको काटे जाएंगे, और according to her mother only जो अपने वॉरियर्स, मॉर्नर्स, कोवार्ड, है ना, अनस्किल्ड वॉरियर, वही सब क्या करते थे, अपने बालों को शॉर्ट रखा करते थे।
Then चितकलासा बिल्कुल रेडी नहीं थी और वो डिसाइड करती है कि मैं स्कूल अथॉरिटी के अगेंस्ट जाऊंगी और वो एक बेड के नीचे जाके <laughs> छुप जाती है, जैसा भी इमेज में देख रहे हैं। अब जैसे वहाँ पर वो हाइड करती है, आफ्टर सम टाइम वहाँ पर उसको फाइनली पकड़ लिया जाता है, उसको एक चेयर से बांध के उसके बाल काट दिए जाते हैं। बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएटेड उसको फील होता है और उसका कॉन्फिडेंस भी वहाँ से लूज़ हो जाता है। And she felt like a coward, है ना, उसको ऐसा लगता है कि अब देखो मेरे बाल काट दिए, अब मुझे सब पूरी समाज डरपोक कहेगा। और बहुत हेल्पलेस थी भाई, सब पकड़ के अगर आपके कोई बाल काट दे, आप कुछ कर भी नहीं सको तो क्या ही कर सकते हो। She was missing her mother's presence और अपनी माँ को वो बहुत ज़्यादा मिस कर रही थी। अगला जो इसका पार्ट है वो है we too are human beings और इसको लिखा गया है बामा के द्वारा। बामा एक दलित नॉवेलिस्ट है, ठीक है। दलित मतलब अपने शेड्यूल कास्ट सेक्शन होता है जो सोसाइटी है उसको दलित कहा जाता है। And she was born in a Roman Catholic family, ठीक है। आपने सुना हो अगर अनटचेबिलिटी के बारे में, ठीक है, आजकल तो भारत के अंदर ये बैन है, article 17 of the Indian constitution, उसमें कम्प्लीटली प्रोहिबिट किया गया है अनटचेबिलिटी को, और ये एक फंडामेंटल राइट भी है हर एक व्यक्ति का। तो अब आज के टाइम पे तो अनटचेबिलिटी इतनी कॉमन नहीं है, लेकिन हाँ फिर भी कहीं ना कहीं आपको इंस्टेंसेस देखने को मिल जाते हैं, है ना। जैसे राजस्थान में एक टीचर ने एक दलित बच्चे को पीट पीट कर उसकी हत्या कर दी थी, तो इस तरह के केसेस कई बार सामने आ जाते हैं, लेकिन हाँ इतने कॉमन नहीं है। लेकिन पहले क्या होता था भाई साहब, आज़ादी के पहले तो ये अनटचेबिलिटी बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट थी और जो भी दलित वर्ग थे उनको अनटचेबल्स माना जाता था, है ना, और उनको अपने घर में ना आने देना, है ना, अपनी सामानों को उनको टच ना करने देना, तो ये सारी चीज़ें पहले बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट थी। नाली साफ़ करना, गटर साफ़ करना, है ना, तो ये मतलब जो भी इस तरह के काम थे, अनह्यूमन काम थे, वो सब उनको दिए जाते थे। तो यहाँ पर जो हमारी बामा है वो एक दलित नॉवलिस्ट है और रोमन कैथोलिक फैमिली से वो बिलोंग करती है। अपनी राइटिंग्स के अंदर वो डिपिक्ट करती है कि क्या-क्या उनको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी बीइंग अ दलित वुमेन, और कैसे उन्होंने अपनी इनर स्ट्रेंथ की बदौलत, है ना, उन सारी प्रॉब्लम्स को फेस किया। एंड यहाँ पर वो बताती है जेंडर और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन के बारे में भी, है ना। जेंडर मतलब अपना जो स्त्री और पुरुष के बेस पे डिस्क्रिमिनेशन करना, और कास्ट मतलब जाति के बेस पर भेदभाव करना कि ये ऊंची जाति का है, नीची जाति का है। तो इन बातों को भी यहाँ पर इन्होंने अपनी राइटिंग्स के अंदर दर्शाया है। अब ये जो स्टोरी है इसको बामा ने लिखा है और वो इस स्टोरी के कैरेक्टर भी हैं। वो तो एक छोटी सी चीयरफुल लड़की है, है ना, who loves to observe things taking place in the street. तो बिल्कुल जो जो उनके आसपास होता है वो उनको ऑब्जर्व करने में अच्छा लगता है। वैसे तो उनके घर से स्कूल जाने में दस मिनट लगते हैं ना, पैदल पैदल वो जाती है, लेकिन भाई साहब मस्त वो मज़े से सारी चीज़ों को ऑब्जर्व करते करते जाती है बामा, तो उसको तीस मिनट लगते हैं भाई घर से स्कूल जाने में। एंड शी एक्सप्लेन, वो बताती है कि कहाँ पर उसको इतना टाइम लगता है। तो बताती है कि she is on her way to home, she sees a monkey performing, a snake charmer doing some act with his snake, she was very interesting, है ना, इट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग। तो भाई कहीं बंदर नाच रहा है, कहीं स्नेक चार्मर पुंगी बजा रहा है, है ना, कहीं पानी पताशे वाले का ठेला लगा हुआ है। तो इस प्रकार से उसको अलग अलग सारी चीज़ें दिखती है। And then there was a cyclist who was cycling from past three days ठीक है, वो देखती है देखो ये साइकिलिस्ट जा रहा है जो पिछले तीन दिन से साइकिलिंग यहाँ पर कर रहा है। Then there was one famous temple which had a big bell and a tribal man who sells clay, beads, needles etcetera ना मंदिर है बड़ा सा, उसके पास में एक जनजातीय व्यक्ति क्या कर रहा है वहाँ पर बीट्स मतलब मोती, निडल्स ये सब बेच रहा है। She also comes across various snack stalls है ना, श्री राम पानी पताशे भंडार। <laughs> तो ये सारी चीज़ें भी वहाँ पर उसको देखने को मिलती है। तो एकदम मस्त लाइवली माहौल है पूरे शहर का जहाँ पर वो रहती है। Then she explains about various political parties जो कि है ना अपने लेक्चर्स देती है, रैलियाँ करती है, वो सब भी वहाँ पर मेन बाज़ार में होता है। Then she proceeds further, वहाँ पर वो देखती है कि यार एक लैंडलॉर्ड बैठा हुआ है and he is watching his workers in the field, है ना, वो दूर से अपने वर्कर्स को देख रहा है कि वो कैसे वहाँ पर काम कर रहे हैं और उनको इंस्ट्रक्शन दे रहा है, गलत काम कर रहे हैं तो डांट रहा है। Then she saw an old man of her community ना, उसी की कम्युनिटी का मतलब एक दलित ओल्ड मैन एक स्नेक के पैकेट को बहुत ही अजीब तरीके से हैंडल कर रहा था ना, मतलब उसमें क्या था, वड़ा था और उस वड़े को बाँध रखा था और उसको फिर एक स्ट्रिंग से लटका के वो जा रहा था। बड़ा सा आदमी, छोटा सा पैकेट और उसको यूँ स्ट्रिंग से लटका के वो जा रहा था। तो बामा को ये बहुत ही अजीब लगता है और वो एकदम हंसने लग जाती है ना, हंस हंस के लोट पोट हो जाती है और उसको एकदम ऐसा लगता है कि भाई ये ये कैसा क्या कर रहा है ये, है ना, ऐसा क्यों ले जा रहा है भाई, हाथ से ले जा और दे दे उसको। लेकिन वो ऐसे ले जाके देता है। फिर वहाँ पर भी जब वो लैंडलॉर्ड के पास जाता है तो स्ट्रिंग छोड़ता है और वो लैंडलॉर्ड उसको कैच करता है ताकि वो उसको टच ना कर ले। तो इस तरह की चीज़ों को देखकर जो बामा थी बहुत ज़्यादा अम्यूज़ हो जाती थी और एकदम लोटपोट हो जाती थी हंस हंस के। फिर जैसे ही वो घर जाती है अपने भाई को बताती है कि भैया भैया आज तो मैंने ऐसी गजब की कॉमेडी नाइट्स विद कपिल देखा, क्या ही बताऊँ आपको। तो फिर उसके भैया बोलते हैं अरे बहना ये तो चल तू अभी हंस रही है, लेकिन ऐसा इसलिए हो रहा है because वो जो लड़का था, वो जो आदमी था, he was from lower caste and हम आ, मतलब आ, हमारी जो कम्युनिटी है वो लोअर कास्ट की है and that landlord was from the upper caste and he don't like our presence, है ना, और वो नहीं चाहता था कि हम उस फूड पैकेट को टच करें क्योंकि अगर हम टच कर लेंगे तो वो इम्प्योर हो जाएगा, ठीक है, ये उसका मानना था, मतलब वही अनटचेबिलिटी वाली प्रैक्टिस। अब भाई साहब बामा की तो पूरी हँसी रुक गई कि ये क्या, मैं क्यों हंस रही थी यार, ये तो पूरा सरासर भेदभाव है, ये तो डिस्क्रिमिनेशन है कास्ट के बेसिस पर। She finds it so disgusting that she grows angry over the upper caste people, है ना, कि अब मैं देखती हूँ ना अपर कास्ट पीपल को तो आन दो, मैं कल है ना उस बड़े को पैकेट को छीन के और फिर पकड़ लूँगी मैं, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है अपनी बामा। Some day later, her elder brother question about his whereabouts to know his caste, है ना, और कुछ दिन बाद उसके एल्डर ब्रदर को भी इस प्रकार से कास्ट वास्ट का सामना करना पड़ता है।
He then suggest her to study ना, तो फिर वो बामा से बोलता है कि देख बामा, गुस्सा वुस्सा करने से कुछ फ़ायदा नहीं होगा, सबसे बढ़िया है स्टडी हार्ड, आप मेहनत करो, जी जान लगा दो भाई साहब पढ़ाई में, जितनी उत्तम शिक्षा आप हासिल करोगे उतना ही समाज में आपको रेस्पेक्ट मिलेगा। तो ये बात बिल्कुल बामा को दिल पे लग जाती है, है ना, वो मतलब इसको, अ, इन हार्ट ले लेती है और, अ, बहुत हार्ड वर्क करती है और अपनी क्लास की टॉपर बन जाती है। This not only earns her respect, भाई मेडल्स वगैरह सब चीज़ तो मिलती है, लेकिन उसके बहुत सारे दोस्त भी बन जाते हैं क्लास में। तो उसको समझ में आता है कि नहीं भाई, एजुकेशन एक ऐसा टूल है जो कि हमें अपलिफ्ट कर सकता है, जो कि हमें सोशल मोबिलिटी प्रोवाइड कर सकता है। इसका प्लॉट अगर हम देखें तो ये भी एक एग्जर्ट है जिसको लिया गया है ऑटोबायोग्राफी ऑफ बामा, है ना, बामा ने एक ऑटोबायोग्राफी ली है, वहाँ से इसको लिया गया है। यहाँ पर टर्म ऑफ अनटचेबिलिटी के बारे में बताया जाता है और, अ, पूरा एक्सपीरियंस बताया जाता है बामा का कि कैसे स्कूल से आती है, एंटरटेनिंग चीज़ों को देखती है। एक दिन जब वो आ रही थी तो एक आदमी को देखती है जो कि मार्केट से आ रहा था एक पैकेट कैरी करते हुए, और, अ, वो बहुत ही सरप्राइजिंग लगा बामा को कि यार ऐसे कैसे वो चल रहा है अजीब ही तरीके से, है ना, स्ट्रिंग पकड़ के और, अ, बहुत दूर से उस पैकेट को उसको दे रहा है। Man holding over the packet to the landlord after bending down, है ना, पहले उसने झुका, उसको मतलब सैल्यूट किया एक तरह से, देन उसके बाद उसने उस पैकेट को दिया। बामा ने इस स्टोरी को अपने भाई को बताई, है ना, भाई को अन्ना बोला जाता है साउथ में, तो अन्ना को स्टोरी बताई, तो अन्ना ने पूरी पूरी कहानी बताई कि भाई हम लोअर कास्ट के हैं, वो अपर कास्ट के हैं, ये ऐसा भेदभाव होता है। तो इस डिस्पैरिटी को देखकर बामा एकदम शॉक हुई, वो एंग्री हुई और, अ, फिर उसने बोला अब मैं सबक सिखाऊँगी इसको। लेकिन इसके ऊपर उसके भाई ने बोला, अन्ना ने, कि भाई स्टडी हार्ड और, अ, यही आपको एक remarkable position in the society दिलाने में कामयाब रहेगा। तो ये बात बिल्कुल उसको जम जाती है एंड, अ, फिर वो बहुत पढ़ाई करती है, बहुत मेहनत करती है और, अ, it would surely help her gain respect from others, है ना, और, अ, फिर उसको इक्वली ट्रीट करना स्टार्ट हो जाता है। अब अगर हम थीम देखें, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, तो Memories of Childhood में, अ, दो महिलाओं के बारे में बताया जाता है, जितकलासा एंड बामा, और क्या-क्या प्रॉब्लम्स उनके द्वारा फेस की गई अपनी रेस्पेक्टिव लाइफ्स में। दोनों को यार ऑपरेशन, है ना, ऑपरेशन मतलब होता है कि एक, अ, एक्सटर्नल दबाव, क्लास डिस्टिंक्शन, है ना, मतलब अपर कास्ट लोअर कास्ट इस तरह का भेदभाव, रेशियल क्रिटिसिज्म गोरे काले वाला, है ना, वहाँ पर वो नेटिव अमेरिकन थी तो अमेरिकन गोरे और इंडियंस थोड़ा ब्राउनिश रहते हैं, है ना, बामा भी बीइंग फ्रॉम साउथ, और, अ, वहाँ पर डेफिनेटली रेशियल डिस्क्रिमिनेशन उसको भी सोर्स फे-, फेस करना पड़ा। सोशल एक्सप्लॉइटेशन, है ना, समाज उसको दबा रहे हैं। Now during their childhood they face problems and got agitated very easily. तो बचपन में तो भाई साहब बहुत जल्दी यहाँ पर वो एजिटेट हो जाते थे। चितकलासा ने फेस किया रेशियल डिस्क्रिमिनेशन स्पेशली, She reacted strongly, strongly react किया मैडम ने, लेकिन भाई साहब कुछ हुआ नहीं और उसके बाल काट दिए गए। इवन बामा ने कास्टिज्म की प्रॉब्लम यहाँ पर फेस की और स्ट्रांगली उसने खुद ने क्रिटिसाइज़ किया इस अनटचेबिलिटी और इनइक्वालिटी को जो कि प्रेवलेंट थी सोसाइटी में। अब पूछा जाता है कि क्या टाइटल रेलेवेंट है, है ना, तो दोनों को आपको बताना पड़ेगा। Memories of Childhood के अंदर है ना, we too are human being and cutting off short hair. So title बहुत, सबसे पहले Memories of Childhood बहुत एप्ट एंड रेलेवेंट है क्योंकि दोनों के बचपन के एक्सपीरियंस को यहाँ पर बताया गया है, कैसे उन्होंने यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन फेस किया। Then इसके बाद यहाँ पर अगर हम सब टाइटल की बात करें cutting off my short hair, तो ये भी एकदम सही है बिकॉज यहाँ पर एक लिटिल गर्ल जो कि इंडियन कल्चर से बिलोंग करती है उसके बारे में बताया गया है और कैसे उसके बाल काटे गए थे ये इसमें बताया गया है। Then she thought that she was being suppressed and thus had the feeling of losing her identity. जबकि जो सेकंड वाला है we too are human being, Bama ने जो ये लिखा है इसमें भी एक लिटिल गर्ल के बारे में बताया जाता है जिसको शुरू में कास्टिज्म के बारे में नहीं पता एंड जैसे उसको पता लगता है फिर बहुत ज़्यादा वो गुस्से में आती है और बोलती है यार हम भी इंसान हैं, हम भी मतलब हमें भी एक जैसा ट्रीट करो। एंड um, इसलिए आप बोल सकते हो कि ये वाला टाइटल एकदम एप्ट है कि we too are human being and we deserve the love and respect from the society that everyone else is, जिसको मतलब एवरी वन एल्स को जो रिस्पेक्ट लव मिलता है वो हमें भी चाहिए। देन समरी है ना, ये अपन ने ऑलरेडी देख ही लिया है, तो आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर क्विक रिवीजन करना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बढ़ते हैं फिर हम आगे कुछ एमसीक्यूज को देख लेते हैं। ऑथर कौन है लेसन Memory of Childhood के, तो जितकलासा एंड बामा है। स्टोरी क्या रिप्रेजेंट करती है, तो ये एक ऑटोबायोग्राफिकल एपिसोड है from the life of the two women, तो option number C. Then what are the names of the two women, तो जितकलासा एक नेटिव अमेरिकन है, बामा एक तमिलियन दलित है। Then what advice did Anna give to Bama, क्या एडवाइस देते हैं अन्ना कि भाई study hard and progress to rise above the shackles of indignity. तो ये जो आपको अभी आ, सारा भेदभाव फेस करना पड़ रहा है, इनडिग्निटी फेस करनी पड़ रही है, इसकी बेड़ियों से निकलने के लिए ना, शेकल्स मतलब बेड़ियाँ, उससे निकलने के लिए, उससे राइज करने के लिए you have to study hard. Then Zitkala-Sa कौन है, तो जितकलासा एक नेटिव अमेरिकन है जबकि बामा एक तमिलियन है। What did Zitkala-Sa find, so Zitkala-Sa find क्या करती है, discrimination against the native American, her dignity was in danger and women's were in danger. तो ऑलमोस्ट ऑल ऑफ दीज आप ऑल ऑफ दीज इसका आंसर लगा सकते हैं। देन कुछ क्वेश्चंस आपके लिए कि what was the reaction of Zitkala-Sa after her hair was cut short and what piece of advice did Anna give Bama. तो देखो जितकलासा के जब बाल काटे गए तो बहुत ज़्यादा मिजरेबल उसको फील हुआ। She was very shocked after seeing her short hair and उसकी आंखों में बिल्कुल आंसू आ गया, उसने अपनी मम्मी को मिस किया एंड uh, उसको एक कावर्ड की तरह फील हुआ कि यार uh, मैं कुछ नहीं कर पाई। Then what piece of advice Anna give, तो अन्ना ने क्या बोला कि भाई तुम अच्छे से अगर पढ़ाई करोगे, वर्क हार्ड करोगे तो definitely will be able to raise the status of yourself in society and will be able to remove the means of casteism from the society. तो आप ये कास्टिज्म की जो भी बेड़ियाँ हैं उससे भी बाहर निकल जाओगे।
PYQs देख लेते हैं। I felt like sinking to the floor says Zitkala-Sa, when did she feel so and why. तो देखो ये फर्स्ट डे ऑफ स्कूल था जब, अ, डाइनिंग रूम में वहाँ पर सबको जाने के लिए बोला गया। अब, अ, वो एकदम नॉइसलेसली जा रही थी वहाँ पर and, uh, but she felt that she was immodestly dress, है ना। तो अब वही टाइट टाइट कपड़े वो सब पहनाए गए उनको, है ना, तो उसको बहुत बेकार लगा। देन उसके बाद, uh, उसके ब्लैंकेट को अचानक से जब रिमूव किया गया उसके शोल्डर से, तो उसको लगा कि भाई ऐसा लग रहा है कि मैं शर्म के मारे डूब जाऊँ यहीं पे, है ना, मतलब धरती फटे और मुझे अंदर ले ले। तो I feel like sinking in the floor, ठीक है, ये यहाँ पर बोला गया है। Now what do you think made Bama want to double up and shriek with laughter. तो ये वाली पूरा किस्सा आपको लिखना पड़ेगा जब एल्डर स्ट्रीट पर जा रहे थे, है ना, बाजार से, और बड़ा सा आदमी था लेकिन एक छोटा सा पैकेट कैरी कर रहा था जिसके अंदर एक स्ट्रिंग से पैकेट को पकड़ा हुआ था, उसके अंदर वड़ा था, है ना, और वो एकदम अजीब वे में उसको ले जा रहा था। तो बामा हंस हंस के बिल्कुल लोटपोट हो जाती है। देन प्रैक्टिस क्वेश्चन, इसको आप, अ, आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर। How did Bama react on learning about untouchability, तो कैसा उसको री-, अ, लगा, ठीक है, इसका आंसर करना, आंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। देन लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस की बात करें कि why did Zitkala-Sa feel oppressed in the new establishment, क्यों उसको बहुत ज़्यादा दबा हुआ फीस, फील हुआ। तो since the day author was taken away from her mother, है ना, जब से उसकी माँ से उसको दूर किया गया, भाई साहब उसने बिल्कुल एक्सट्रीम इंडिग्निटीज फेस करी। People they stared at her, है ना, लोग बागों ने उसको घूर घूर के देखा। She had been tossed about in the air like a wooden puppet, है ना, जैसे एक लकड़ी के गुड्डे को इधर उधर उछालते हैं इस तरह से भाई उसके साथ व्यवहार किया जा रहा था। उसका ब्लैंकेट को रिमूव कर लिया गया एंड, uh, है ना, ड्रेस वेस सब अजीब उसको पहनाई गई। देन, uh, उसके एक सॉफ्ट थे शूज़ थे जिसको मुकेशियंस बोला गया है, उन सॉफ्ट शूज़ को भी उससे ले लिया गया और उसको हार्ड जूते दे दिए गए, है ना। और देखा कि आसपास सारे लोग इस तरह से टाइट टाइट ड्रेस और हार्ड जूते पहन रहे हैं। देन उसके बालों को भी काट दिया गया <clears throat> एंड, uh, यहाँ पर से ना उसको ऐसा फील हुआ कि I am coward. Then she was not a human being, she felt like this, है ना, और बिल्कुल लिटिल एनिमल्स की तरह उनको ट्रीट किया जा रहा था। और ये जो सिस्टमेटिक इरोजन था of their culture and disrespect to women, ये बहुत ज़्यादा ऑपरेसिव था। तो सिस्टमेटिकली उनके कल्चर से उनको दूर किया जा रहा था, है ना, इंडियन कल्चर की सारे एलिमेंट्स को धीरे धीरे हटाया जा रहा था और अमेरिकन या वेस्टर्न कल्चर उनके ऊपर लोड किया जा रहा था, चूँकि एक ऑपरेसिव थिंग, थिंग थी। CBSE के सैम्पल पेपर में यार बहुत ही गजब का क्वेश्चन आपकी बार आया है एंड यहाँ पर लिखा हुआ है कि बहुत जितकलासा और बामा ने एक्सपीरियंस किया हार्श रियलिटीज डिस्क्रिमिनेशन की in the childhood. Now instead of letting it pull them down they both found the way to overcome, ठीक है, तो दोनों ही नहीं कुछ ना कुछ हाथ पैर मारे। अ-, अगर आप एक कैमियो इंट्रोड्यूस करना चाहें इसके अंदर, है ना, कैमियो मतलब एक ऐसा रोल जो कि भाई साहब बाहर से आ रहा है, of both in your upcoming blog post, है ना, तो आप एक ब्लॉग लिखना चाहते हैं और उसके अंदर कैमियो देना चाहते हैं बामा और जितकलासा का। अब as a part of research compare and contrast the experience faced by the two and their responses to these experiences in 120 से 150 वर्ड। ठीक है, क्वेश्चन पूछ वही रहा है कि आपको दोनों के बताने हैं क्या कि दोनों में क्या क्या सिमिलैरिटीज़ थी, दोनों में क्या क्या डिफरेंसेस थे, ये आपको बताना है, इसको डील करना। इसके वैल्यू पॉइंट्स मैंने यहाँ पर आपको बता रखे हैं कि दोनों ने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया। चितकलासा ने डिस्क्रिमिनेशन किया face against the cultural differences, जबकि बामा ने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया ड्यू टू कास्ट। चितकलासा ने रेबल किया and refuse to get her hair cut and she put a strong fight, though finally उसको सबमिट करना ही पड़ा, है ना। Bama was enraged and wanted to touch the packet of vada to teach the lesson to landlord, but then उसको गाइड किया गया उसके एल्डर ब्रदर के द्वारा कि काम डाउन बहना, एंड उसको एक पाथ दिखाया गया डिस्क्रिमिनेशन से कैसे फाइट करना है। तो दोनों ने बहुत ही अच्छा काम किया और एक्सेल किया एजुकेशन में, और लास्ट में दोनों ही सक्सीड हुई। दोनों ही आज बहुत ही फेमस राइटर्स हैं एंड uh, दोनों ने ही बहुत कुछ यहाँ पर लिखा है डिस्क्रिमिनेशन और एविल्स ऑफ ऑपरेशन के प्रति, एंड दस अभी भी यहाँ पर उनकी जो ये लड़ाई है वो जारी है। तो इस प्रकार से आप इसको फॉर्मुलेट कर सकते हैं। तो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो तो उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।